हेलो दोस्तों, नमस्ते भाई। जैसे जैसे एग्जाम के दिन पास आ रहे हैं वैसे वैसे दिलों की धड़कनें भी बढ़ रही हैं। कुछ बच्चे पूछते हैं कि सर लास्ट के पाँच दिन में ssc cgl कैसे क्रैक करें। देखिए, जिस बच्चे ने बिल्कुल पढ़ाई नहीं करी और उसको कुछ दिन पहले पता चला है कि ssc का पेपर होने वाला है और मुझे पेपर देना चाहिए, इससे इंस्पेक्टर बन जाते हैं, तो वो cgl को क्रैक नहीं करेंगे, cgl उनको क्रैक करेगा और बढ़िया से करेगा तबीयत से। <laughs> लास्ट के चार पांच दिनों में, लास्ट के हफ्ते में ऐसा कोई चमत्कार नहीं होने वाला कि आप सड़क से उठ के इंस्पेक्टर बन जाओगे। ठीक है, मोदी जी भी एक दिन में प्रधानमंत्री थोड़ा ना बने थे, उन्नीस सौ पिचासी से कार्यकर्ता का काम कर रहे थे, तब जाके दो हज़ार चौदह में बने। तो इसी तरीके से एक बहुत लंबा स्ट्रगल होता है। तो ये जो बच्चे पढ़ रहे हैं कि डेढ़ डेढ़ साल से तैयारी कर रहे हैं, आप उनकी मेहनत जो है पांच दिन में चूरन नहीं कर सकते। पांच दिन में आप ssc cgl क्रैक तो नहीं कर सकते, लेकिन अपने स्कोर को बूस्ट जरूर कर सकते हो। तो लास्ट का एक हफ्ता जो है कोई मैजिकल, ऐसा नहीं कि कोई मैजिकल इंस्ट्रूमेंट आपको मिल जाएगा और आप अचानक से ssc निकाल लोगे, नहीं, बस आप अपने स्कोर को बेहतर कर सकते हो अगर आप ढंग से पढ़ें। ढंग से क्या पढ़ना है, सबसे पहले आपको रिवीजन पे ध्यान देना। आपने जितना पढ़ लिया वो सफिशिएंट है, अपने आप पे विश्वास रखो। अगर आपने मेहनत से पढ़ाई करी है तो, तो आप जो है जितना भी आपने पढ़ा है उसका रिवीजन करना बहुत जरूरी है। आपने बहुत ज्यादा पढ़ लिया, लास्ट टाइम पे आप उसको रिवाइज ही नहीं कर पाए तो किसी प्रकार का कोई फायदा नहीं होगा। तो रिवीजन करिए, खासकर जो आपने गणित के फॉर्मूलों की नोटबुक बना रखी है, वोकेबलरी की नोटबुक बना रखी है और आपने अपने जीएस के शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं, रीजनिंग में कुछ ट्रिक्स होती है उनकी, तो उसको बिल्कुल दबा के रिवाइज करिएगा। यह है पॉइंट नंबर वन। दूसरा कि अपनी जब मेंटल स्ट्रेंथ को एकदम ताकतवर रखिए। कुछ बच्चे होते हैं ऐसे जिन्होंने मेहनत भी काफी करी है, पढ़ते भी बहुत ज्यादा हैं, उनको आता भी काफी कुछ है, लेकिन वो मेंटली बहुत वीक हैं, है ना, घबराने लगते हैं, उनकी हार्ट बीट जो बढ़ने लगती है। तो मेंटल स्ट्रेंथ होना भी बहुत जरूरी है। उसके लिए जो है आप थोड़ी देर अपने कमरे से बाहर निकल के किसी पार्क में एकांत में जाके दस बारह मिनट खुद से बात करिए, केवल खुद सेपरेट को टाइम दीजिए, ना फैमिली, ना दोस्त, ना cgl, ना कोई बाहर की दुनिया। दस पंद्रह मिनट आप खुद को टाइम देंगे सुबह या शाम के समय में, आपकी मेंटल स्ट्रेंथ इंप्रूव होगी। आप थोड़ा ध्यान, मेडिटेशन, योगा भी कर सकते हैं। ठीक, बहुत ज्यादा फिजिकल वर्किंग आपको नहीं करनी जिससे कि आपको नींद आने लगे। दूसरी की जो पांच सात दिन है इसमें आप भरपूर हेल्दी नींद लीजिए। आपको ना देखो, एक होता है क्वांटिटी में नींद लेना, पड़े हुए हैं चौदह घंटे से नींद आई नहीं रही, आंख खुली हुई है, पंद्रह मिनट फोन चला लिया, फिर थोड़ी देर टीवी में कुछ देख लिया, थोड़ी देर लैपटॉप चला लिया, लेकिन पड़े चौदह घंटे सोए बेड पे, लेकिन एक्चुअल में सोए आप छह घंटे, छह घंटे भी नहीं है, तो उसका कोई फायदा नहीं है। एटलीस्ट आपको सात से साढ़े सात घंटे लगातार आपको कंटिन्यूस नींद लेनी है, हेल्दी नींद। और लास्ट के पांच दिनों में, अब तो किसी का शिफ्ट बाद में भी हो सकता है, वो बहुत जरूरी है। ठीक, तो ये तीन चीजें आप स्ट्रॉन्ग करिए अपना। सबसे पहला पॉइंट आप रिवीजन, मेंटल स्ट्रेंथ पे ध्यान दीजिएगा, क्योंकि केवल आपकी और आपकी फिजिकल हेल्थ भी बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है दोस्त, बहुत ज्यादा नए पढ़ने की कोशिश ना करें, किसी दूसरे के इन्फ्लुएंस बनाए कि इसको इतना ज्यादा आ रहा है, मुझको नहीं आ रहा है, इसलिए सवाल जल्दी कर दिया, मुझसे नहीं हुआ। कुछ चीजों में ऐसा हो सकता है, हो सकता है वो आपसे एक आध चीज ज्यादा जानते हो, आप उससे तीन चीज ज्यादा जानते हो। ठीक है भाई, कोई प्रॉब्लम, कोई परेशानी? मेहनत से पढ़ाई करिए और अपने आप पे सेल्फ कॉन्फिडेंस रखिए। आप किसी से कम नहीं है, आपके पास भी वही रिसोर्सेज उपलब्ध हैं जो बाकी दूसरों के पास हैं। आप में भी वही अवयवों का इस्तेमाल किया है भगवान ने बनाने में जो बाकी लोगों में किया है। आप उनमें कोई अलग मिट्टी चूना नहीं लगाया है। <laughs> सेम हड्डी सेम खाल सभी के अंदर लगाई हुई है। ठीक, बस डिपेंड इस बात पे करता है कि कौन अपने आप को कितना मेहनत से रगड़ता है। और ये जो है एक लंबी जर्नी है, है ना। एक दिन का रिजल्ट तो दो मिनट में आ जाता, उससे पहले जो डेढ़ दो साल की मेहनत है वो कोई नहीं देखता। आप तो बस एक जादू की टॉनिक चाहते हो कि सर पांच सात दिन में कुछ ऐसा बता दे कि आग लग जाए। बहुत सारे बच्चे यूट्यूब पे सर्च करते हैं तुक्का कैसे लगाएं, how to become inspector in चौबीस घंटा, ऐसी ऐसी चीजें सर्च करते हैं। ये सब फर्जी की बातें, और ऐसी वीडियो पर व्यूज मिलियन पे हैं। हम यहाँ mixture alligation पढ़ा रहे हैं, उससे ज्यादा व्यूज उनकी तुक्का लगाने वाली वीडियोस पे। ये हमारे देश का दुर्भाग्य ही तो है। और गजब की बात मैं देख रहा था, एक एक लाख लाइक है उन वीडियो पे। बताओ तुक्का कैसे लगाएं, एक लाख लाइक वीडियो पे। ऐसे स्टूडेंट को भगवान सतबुद्धि दे भाई। ठीक है, चलो थोड़ी देर पांच सात मिनट भगवान के लिए भी निकाला करो, पूजा अर्चना करा करो आप सुबह, नहाया करो डेली। ठंड आने की वजह से ऐसा नहीं कि नहाना छोड़ दिया आपने, नहा लिया करो सुबह ठंडे या गर्म पानी से, जैसे भी सुविधा बने। मुझे पता है तुम्हारी हरकतें ठीक नहीं है, वरना अभी तुम ये हंस रहे हो, कुछ दिन बाद ssc cgl, ये तुम नहीं हो, ये ssc है जो तुम पे हंसेगा <laughs> अगर तुम्हारी हरकतें ठीक नहीं होंगी। <laughs> शुरू करें आज की कहानी, चलिए। <laughs> तो आज हम mixture alligation पढ़ने वाले हैं। mixture alligation आप ये समझिए कि फ्री के नंबर हैं। देखिए C I S I profit loss ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिनमें कभी-कभी एग्जाम आपको फंसा देता है, कैलकुलेटिव दे देता है, सवाल की लैंग्वेज बड़ी दे देता है, है ना, या कोई ऐसा टाइप देता है जो आपने पहले कभी पढ़ा ही नहीं। लेकिन mixture alligation में ऐसा कुछ नहीं है। इसमें वही पांच सात गिनी सुनी चीजें वही बार बार आती रहती हैं। डाटा में भी कैलकुलेशन बहुत ज्यादा नहीं होती है, तो एक क्वेश्चन इससे फिक्स है, आपके प्री के पेपर में जरूर दिखाई देगा। ठीक, छोटा चैप्टर है, हम इसको निपटाएंगे। mixture alligation दोनों एक ही क्लास में करेंगे। चलिए अब इस पहले इस पे हम कंसेप्ट पढ़ लेते हैं। कंसेप्ट मैं आपको पाताल लोक वाले समझाऊंगा कि एलॉय मिश्र धातु, सॉल्यूशन घोल, mixture मिश्रण, तीनों का फर्क क्या है। एलॉय आप जानते हैं कि जब आप दो मेटल्स, दो धातुओं को मिला देते हैं तो जो चीज बन के आती है हम उसे एलॉय कहते हैं। ठीक है भाई, कितनी खतरनाक बात बताई मैंने, केमिस्ट्री आ गई। लोहे में तांबा मिला दीजिए, नहीं तांबा भी प्योर नहीं ना, सोने में चांदी मिला दीजिए मेरे दोस्तों, जो बनेगा वो आपका मेट एलॉय होगा। लिक्विड सॉल्यूशन आप जानते हैं, घोल, जैसे कि आप एक लिक्विड में एक सॉलिड मिक्स करिए, जैसे कि आपने पानी में चीनी मिलाई तो पानी और चीनी का सॉल्यूशन है घोल। mixture क्या होता है? मिश्रण की जब आप दो लिक्विड्स को मिलाते हैं तो उसे mixture बोलते हैं, जैसे कि दूध में पानी मिला दिया, ठीक है ना, तेजाब में आग मिला दी, <laughs> ठीक है। आगे चलते हैं। कंसंट्रेशन, सांद्रता, बहुत सारे बच्चे नहीं समझते कि कंसंट्रेशन का क्या मतलब है। मैं बार बार एक चीज का इस्तेमाल करता हूं कि आपके पास एक mixture है, तो mixture में बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, दूध भी है, पानी भी है, तेजाब भी है, एसिड भी है, शराब भी है, तो ये mixture हमने बढ़िया बना दिया। तो किसी mixture में कोई चीज कितनी क्वांटिटी में उपलब्ध है, कितने रेशियो में प्रेजेंट है, कितना परसेंटेज उसका है, उसी को हम कंसंट्रेशन बोलते हैं। जैसे मैं हर चीज को एग्जांपल से समझाऊंगा कि आपके पास एक दूध पानी का मिश्रण है, जिसमें दूध कितना है 125 लीटर, पानी कितना है 100 लीटर, तो आपके पास टोटल mixture कितना हो गया भैया 125 प्लस 100, आपके पास 225 लीटर टोटल mixture हो गया। तो इसमें दूध का कंसंट्रेशन, दूध की सांद्रता क्या कहेंगे कि आउट ऑफ टोटल कितना मिल्क है, टोटल 225 लीटर है, 225 लीटर में से 125 लीटर मिल्क है। ये कितना हुआ मेरे प्यारे भाई, रेशियो आप ले सकते हैं दोस्त, यहां से किससे जाएगा 25 से, 5 बार ये 9 बार, 5/9, तो 5/9 इज द कंसंट्रेशन. इसको परसेंटेज में लिख सकते हैं, 1/9 11.11%, 5/9 55.55%, ठीक है भाई। इसी तरीके से वाटर का कंसंट्रेशन क्या होगा भाई, 100% टोटल कंसंट्रेशन होता है, अगर उसमें से मिल्क 55.55 है तो बाकी क्या होगा, वाटर होगा। 100 में से 50.5 ये माइनस करेंगे तो 44.44% अप्रोक्स वाटर का कंसंट्रेशन होगा। आउट ऑफ 225 100 लीटर आपका वाटर है। ये बात समझ में आ गई? ठीक, आगे चलते हैं मेरे प्यारे। देखिए mixture का कंसेप्ट, ये कंसेप्ट बहुत आसान है, लेकिन बच्चों इस पे बेस्ड सवाल भी स्टूडेंट नहीं कर पाते हैं। अरे समझ में आई बात आपको? कुछ बच्चे कह रहे हैं सर बेसिक से <laughs> उनको इसमें भी बेसिक चाहिए। <laughs> हाँ देखो, जैसे भाई आपके पास मैं हर चीज को एग्जांपल समझाऊंगा। जब किसी मिश्रण में से कुछ मिश्रण निकाला जाता है तो शेष मिश्रण का जो कंसंट्रेशन है वो पहले की तरह होता है। जैसे आपके पास एक ड्रम है जिसमें मिल्क वाटर है, 350 लीटर मिल्क है, 100 लीटर वाटर है, तो मिल्क वाटर का रेशियो कितना है, सात रेशियो दो। तो टोटल कितना हो गया भाई, ये टोटल हो गया 450 लीटर। ये टोटल कितना हो गया 450, 350 और 100 टोटल आपका 450 लीटर हो गया।
आप इसमें से 180 लीटर mixture निकाल लेते हो, आपने 180 लीटर mixture निकाल लिया तो बचा कितना? साढ़े चार सौ में से 180 निकाल लेंगे तो बचा कितना मेरे प्यारे भाई? 270, 270 लीटर mixture बचा। तो इस बच, अगर इनिशियल मिल्क वाटर का रेशियो सात दो था तो अभी भी मिल्क वाटर का रेशियो सात रेशियो दो ही होगा बच्चों, बात समझे कि नहीं? यानी कि 270 को सात अनुपात दो में ब्रेक करेंगे तो 9 की वैल्यू 270 है, 7 की 210, 2 की 60, यानी कि mixture में मिल्क 210 होगा, वाटर 60 होगा। आपने 180 लीटर mixture निकाला था तो जो mixture निकाला है उसमें भी मिल्क वाटर का रेशियो सात अनुपात दो ही होगा, यानी कि यहां सात अनुपात दो है, निकाले गए mixture में भी रेशियो सात दो है और जो फाइनल बचा उसमें भी रेशियो सात दो है। रेशियो नहीं बदलता क्योंकि ये रेशियो क्या है, mixture का एक नेचर है, आपने mixture के नेचर को नहीं बदला है। टोटल 9 हो गया, 9 की वैल्यू 180 है 20 गुना, तो 7 की वैल्यू 140, 2 की वैल्यू 40। बात समझे कि नहीं? यानी कि मिल्क 140 लीटर निकला होगा, वाटर 40 लीटर निकला होगा। ठीक है भाई, बात समझे? यहां पे मिल्क कितना भाई, टोटल 9 है तो 9 में से आपका 7 पार्ट मिल्क है, वाटर कितना है? तो आप कहोगे सर टोटल 9 है तो वाटर इसमें 2 पार्ट है, तो मिल्क अपनी क्वांटिटी का सात बटे नौ निकला होगा, वाटर अपनी क्वांटिटी का दो बटे नौ निकला होगा मेरे प्यारे भाई। ठीक है दोस्त, साढ़े चार सौ में सॉरी सात, अ, मिक्स, मिल्क जो है टोटल क्वांटिटी का सात बटे नौ निकलेगा, वाटर जो है वो two by nine part of निकलेगा। बात समझ में आई? तो बड़ा बेसिक सी बात है दोस्त, इसमें कोई परेशानी नहीं है। अरे यस और नो कुछ तो बोलो, ये छोटी सी बात है, मुझे लगता है सभी स्टूडेंट्स को ये बात अच्छे से समझ में आ गई होंगी। आगे चलते हैं। डेंसिटी, घनत्व आप जानते हैं, डेंसिटी, डेंसिटी बराबर मास बटे वॉल्यूम, द्रव्यमान बटे आयतन। मास मतलब द्रव्यमान, वजन, वॉल्यूम मतलब आयतन। तो डेंसिटी की जो यूनिट होते हैं वो किलोग्राम, भाई मास वजन को किलोग्राम में नापते हैं, वॉल्यूम को मीटर क्यूब में नापते हैं, या फिर वजन को ग्राम में नापेंगे तो वॉल्यूम को सेंटीमीटर क्यूब में नापेंगे। लिक्विड है तो उसकी डेंसिटी होती है किलोग्राम पर लीटर में, है ना। द्रव्यमान डेंसिटी का मतलब ये होता है कि आप एक पर्टिकुलर वॉल्यूम ले लो, इस पर्टिकुलर वॉल्यूम का वजन कितना है वही उसकी डेंसिटी होती है। तो जिसकी डेंसिटी ज्यादा होगी मतलब वो लिक्विड ज्यादा गाढ़ा है। तो एक लीटर का मतलब होता है टेन की power minus three metre cube या फिर दस की पावर थ्री सेंटीमीटर क्यूब। चले आगे चलेंगे दोस्त। ना ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है मेरे प्यार में, रिप्लेसमेंट मेथड। रिप्लेसमेंट आप जानते हैं रिप्लेसमेंट मेथड, और हम इसमें कोई फॉर्मूला वगैरह नहीं बताते, हम मल्टीप्लाइंग फैक्टर से जो है समझाएंगे। देखो ध्यान सुनेगा, आपके पास 400 लीटर प्योर मिल्क है, कितना है? 400 लीटर प्योर मिल्क है। तो आप क्या करते हो, 10% आपने मिल्क निकाल के पानी से रिप्लेस कर दिया। आपने कितना निकाला? 10% मिल्क निकाल के पानी से रिप्लेस कर दिया। जिस चीज से हम रिप्लेस करते हैं वो एक गंदगी की तरह है, वो आपका दुश्मन की तरह है। इनिशियल क्या था? इनिशियल प्योर मिल्क था, तो आप हमेशा प्योर मिल्क पे ध्यान देंगे। आपके पास 400 लीटर प्योर मिल्क था, आपने 10% मिल्क निकाला और उसकी जगह पानी मिला दिया, रिप्लेस कर दिया। तो आपने 10% मिल्क निकाला है तो मिल्क बचेगा कितना? 90%। 90% मिल्क बचेगा यानी कि 0.9, तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर आएगा 0.9, तो 400 में से 0.9 मिल्क बचेगा, 360 लीटर हो जाएगा। 400 का 0.9 360 लीटर मिल्क हो गया। टोटल क्वांटिटी तो सेम रहेगी क्योंकि आपने पानी से रिप्लेस कर दिया। वाटर कितना हो जाएगा? 40 लीटर। अब ये बन चुका है mixture, पहले थी प्योर चीज, अब बन गया mixture. अब भी आप रुके नहीं हो दोस्त, अब आपने वापस से mixture का 10% निकाल के पानी से रिप्लेस किया, mixture का 10% निकाल के पानी से रिप्लेस किया, तो आप mixture का 10% निकालो, अभी भी मल्टीप्लाइंग फैक्टर 0.9 है, तो अब कितना मिल्क बचेगा? आपको वाटर पे ध्यान नहीं देना है, आपको ध्यान देना है मिल्क पे। 360 लीटर मिल्क में 0.9 मल्टीप्लाइंग फैक्टर है, अब मिल्क कितना हो जाएगा? 324 लीटर। आप बोलोगे जी बात समझ में आ गई। उसके बाद आपने 310% mixture निकाल के पानी से रिप्लेस कर दिया, तो अब कितना मिल्क हो जाएगा? 324 की 0.9 में गुणा करेंगे, अब मिल्क हो जाएगा 291.6 लीटर। तो मिल्क में मल्टीप्लाइंग फैक्टर 0.9 लगता जा रहा है, पानी की क्वांटिटी डायरेक्ट नहीं निकलेगी। अगर आपको पानी निकालना है तो टोटल तो 400 ही ना, 400 में से मिल्क घटाइएगा तो आपका पानी आएगा, ठीक है ना। यानी कि आपको लेफ्ट क्वांटिटी ऑफ मिल्क निकालना मेरे प्यारे भाई, तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर से गुणा करते जाते हैं। आपने 3 बार प्रोसेस किया, 3 बार मल्टीप्लाइंग फैक्टर से गुणा, 2 बार प्रोसेस करेंगे, 2 बार मल्टीप्लाइंग फैक्टर से गुणा, 5 बार रिप्लेस करेंगे, 5 बार मल्टीप्लाइंग फैक्टर से गुणा। ठीक है दोस्त, आप बोलोगे जी बिल्कुल सही। यहां से आप डायरेक्ट, ये जो मल्टीप्लाइंग फैक्टर है प्यारे भाई, ये डायरेक्ट कंसंट्रेशन बताता है। यहां से आप डायरेक्ट सांद्रता निकाल सकते हो। आपने क्या किया, 10% मिल्क निकाल के पानी से रिप्लेस किया। 10% का मतलब मल्टीप्लाइंग फैक्टर आएगा 90% पॉइंट नाइन। आपने दूसरी बार सेम प्रोसेस किया, मल्टीप्लाइंग फैक्टर पॉइंट नाइन। आपने तीसरी बार ये प्रोसेस किया, मल्टीप्लाइंग फैक्टर पॉइंट नाइन, तो कितना आ गया जी, पॉइंट सेवन टू नाइन। या ये क्या है पॉइंट सेवन टू नाइन भाई, इसको परसेंटेज में कहेंगे 72.9%। यानी कि ये फाइनल mixture में, फाइनल mixture में दूध का कंसंट्रेशन है। यानी कि अगर इनिशियल 100% मिल्क था तो आपका अब 72.9% मिल्क है। बाकी 100% में से 72.9% आप घटाएंगे तो वाटर कितना है दोस्त, वाटर है आपका एक 27.1% दोस्त आपका वाटर है। बात समझ में आई? तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर की सीधी सीधी गुणा मतलब क्या है? कंसंट्रेशन। और कंसंट्रेशन हमेशा मिल्क की निकलेगी, वाटर की डायरेक्ट नहीं निकलती है। जिस चीज से आप रिप्लेस करते हो उस पर ध्यान नहीं देना है। बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है, कोई फॉर्मूला रटने की जरूरत नहीं है। आगे चलेंगे, इसका रिवर्स प्रोसेस भी आपको समझना है, ठीक है दोस्त। जैसे एक एग्जांपल से आपको समझाता हूं। आपके पास एक दूध पानी का मिश्रण है, आपके पास मिल्क वाटर का मिश्रण है। आप एक्स लीटर मिल्क निकालते हो और उसकी जगह एक्स लीटर मिल्क मिला देते, वाटर मिला देते हो। सॉरी, आपके पास एक मिल्क वाटर का मिश्रण है, आप एक्स लीटर mixture निकालते हो और सेम क्वांटिटी पानी मिला देते हो। फिर आप एक्स लीटर mixture निकालते हो, एक्स लीटर क्वांटिटी पानी मिला देते हो। फिर आप एक्स लीटर mixture निकालते हो, एक्स लीटर पानी मिला देते हो। तो ये प्रोसेस आपने कितनी बार किया? तीन बार किया। तीन बार करने के बाद बर्तन में बचे दूध की मात्रा और पानी की मात्रा का रेशियो 125 रेशियो 218 है। तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि आप हर बार कितना परसेंट mixture रिप्लेस कर रहे हो, हर बार कितना परसेंट mixture रिप्लेस कर रहे हो। तीन बार प्रोसेस करने के बाद बर्तन में दूध कितना है जी? 125, पानी कितना है जी? 218। आप रिप्लेस किससे कर रहे थे बच्चों? पानी से। पानी पे ध्यान नहीं देना, मिल्क पे ध्यान देना है। तीन बार प्रोसेस करने के बाद बर्तन में मिल्क 125 है, मिल्क 125 है। टोटल कितना है दोस्तों? टोटल, टोटल हो गया 125 प्लस 218, यानी कि ये आ गया आपका 343। आफ्टर थ्री टाइम्स प्रोसेस बर्तन में टोटल mixture की क्वांटिटी और मिल्क की क्वांटिटी का रेशियो ये है। ये तीन बार प्रोसेस करने के बाद मल्टीप्लाइंग फैक्टर है, तीन बार। एक बार का मल्टीप्लाइंग फैक्टर क्या होगा? तो आप इसका क्यूब रूट लेते हैं। ये थ्री टाइम्स का मल्टीप्लाइंग फैक्टर है। जैसे यहां तीन बार का मल्टीप्लाइंग फैक्टर क्या है? दिस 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 गुणा। एक बार का निकालना हो तो क्यूब रूट लेना होगा, इसका क्यूब रूट लेंगे, यानी कि पांच रेशियो सात। ये एक बार का मल्टीप्लाइंग फैक्टर फाइव रेशियो सात है। तो आप mixture का कितना हिस्सा रिप्लेस कर रहे हो ईच टाइम्स? अगर मल्टीप्लाइंग फैक्टर फाइव बाई सात है तो आप रिप्लेस कर रहे हो टू बाई सेवन, है ना। पांच बटे सात में से घट, को घटाएंगे एक में से, two by seven part of mixture आप रिप्लेस कर रहे हैं। एक बटे सात चौदह दशमलव दो आठ परसेंट होता है अप्रोक्स, तो दो बटे सात होगा twenty eight point five seven percent. तो mixture का twenty eight point five seven percent हिस्सा आप हर बार रिप्लेस कर रहे हैं। यहां आपको कोई फॉर्मूले की जरूरत नहीं है, जस्ट आप मल्टीप्लाइंग फैक्टर को पकड़ के रखिए। ये बात सभी को समझ में आ गई?
ठीक ना, एक लास्ट कंसेप्ट और है, उसे और देखते हैं, ध्यान से समझिएगा। अभी तक हम, अभी तक जो मैंने आपको समझाया ना उसमें सेम क्वांटिटी mixture निकाल रहे थे, सेम से ही रिप्लेस कर रहे थे। अलग अलग भी हो तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। जैसे आपके पास 200 लीटर प्योर मिल्क है, कितना प्योर मिल्क है आपके पास? 200 लीटर प्योर मिल्क है। आपने 25 लीटर मिल्क निकाल के रिप्लेस कर दिया 25 लीटर पानी से। फिर दूसरी बार आपने 40 मीटर mixture निकाल के रिप्लेस कर दिया 40 लीटर पानी से। फिर आपने 20 लीटर mixture निकाल के रिप्लेस कर दिया 20 लीटर पानी से। तो आपसे पूछा है कि आप बताओ अब बर्तन में कितना दूध बचेगा, अब बर्तन में कितना दूध बचेगा। शुरुआत में कितना दूध था? 200 लीटर। आपने कितना निकाला? 25 लीटर निकाला। 200 में से आपने 25 लीटर निकाल के रिप्लेस किया है, यानी कि एक बटे आठ आपने रिप्लेस किया है। एक बटे आठ रिप्लेस किया तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर आएगा जी सात बटे आठ। मल्टीप्लाइंग फैक्टर से गुणा करते जानिए। फिर आपने 40 लीटर mixture निकाल के रिप्लेस किया, 200 लीटर था, आपने 40 लीटर mixture निकाला, पानी से रिप्लेस किया, यानी कि ये कितना है मल्टीप्लाइंग फैक्टर, ये जो कितना रिप्लेस किया एक बटे पांच, मल्टीप्लाइंग फैक्टर आएगा चार बटे पांच। फिर आपने 200 लीटर था, 20 लीटर mixture निकाल के पानी से रिप्लेस किया, कितना mixture निकाला एक बटे दस, मल्टीप्लाइंग फैक्टर आएगा नौ बटे दस। तो ये आफ्टर थ्री टाइम्स प्रोसेस बर्तन में बचे दूध की मात्रा होगी, ये आ जाएगा। आपसे दूध का कंसंट्रेशन पूछा जाए तो जो मल्टीप्लाइंग फैक्टर का प्रोडक्ट है ये दूध का कंसंट्रेशन है, इसको परसेंटेज में कन्वर्ट कर लेंगे, ये बचे बर्तन में दूध की सांद्रता आ जाएगी, दूध का कंसंट्रेशन है। यहाँ पे सॉल्व करने पर कितना आ रहा है सिक्सटी थ्री बाई सौ, परसेंटेज में कहेंगे सिक्सटी थ्री परसेंट, यानी कि इनिशियल सौ परसेंट प्योर मिल्क था, तो अब दूध में अब जो है बर्तन में sixty three percent pure milk बचा है। मुझे लगता है सभी बच्चों को ये सवाल समझ में आया है कंसेप्ट। अब इस पे बेस्ड हम सवाल करेंगे। देखिए सवाल बहुत आसान बनते हैं mixture के। सवाल नंबर एक बताइएगा, करो जल्दी से। टे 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 टे। आप यार वीडियो को लाइक कर दिया करो कम से कम, ऐसे ना करा करो। अच्छा, प्रॉफिट लॉस वाली क्लास किस, कितने बच्चों ने पढ़ ली? प्रॉफिट लॉस वाली क्लास जो मैंने आपको करवाई बहुत इंपॉर्टेंट थी। <laughs> एक मिठाई के लिए the while making a sugar solution of three litres containing forty percent sugar for a sweet, one litre of water is added, the percentage of sugar in the new solution. New solution में शुगर का परसेंटेज कितना होगा बच्चों, जवाब दीजिएगा, करिए।
बड़ा बेसिक सा सवाल है। आपके पास एक तीन लीटर चीनी का घोल है जिसमें चीनी कितने, चालीस परसेंट, यानी कि तीन का चालीस परसेंट कितना होता है, one point two, one point two उसमें चीनी है। अब इसमें एक लीटर पानी मिला देते हैं, तीन लीटर चीनी का घोल तो था ही, एक लीटर पानी मिला दिया, अब हो गया चार लीटर में घोल। तो आपसे पूछा अब नए घोल में चीनी का परसेंटेज, भाई चीनी तो जितनी थी पहले उतनी रही, बस पानी तो बढ़ाया है, टोटल अब चार लीटर हो गया, चार में चीनी कितनी है वन पॉइंट टू, परसेंटेज में कितना आएगा थर्टी परसेंट आ जाएगा, सी ऑप्शन। खत्म सवाल। <laughs> कितने भोले और नादान बालक हो आप लोग ना, हद होती है। तीन लीटर चीनी का घोल है जिसमें चालीस परसेंट चीनी है, that means one point two is चीनी। अगर आप इसमें एक लीटर पानी मिलाओगे तो टोटल फोर लीटर हो जाएगा, जिसमें चीनी तो वन पॉइंट टू ही रहेगी ना, तो थर्टी परसेंट चीनी का नया कंसंट्रेशन रहेगा। कुछ तो श्रम कर लिया करो, ऐसे आसान सवाल भी आप गलत कर देते हैं। बताओ अगला सवाल लीजिएगा। एक कंटेनर में बीस परसेंट दूध और अस्सी परसेंट पानी है, ठीक है, it is mixed with another sample, इसको दूसरे सैंपल के साथ मिक्स करते हैं इक्वल क्वांटिटी। इक्वल क्वांटिटी है मेरे प्यारे भाई, जिसमें अस्सी परसेंट मिल्क और बीस परसेंट वाटर है। तो आपसे पूछा मिल्क का कंटेंट कितना होगा फाइनल mixture में। देखिएगा डेविएशन आप जानते तो उड़ उड़ के करेंगे। इक्वल क्वांटिटी का मतलब आप वन रेशियो वन के रेशियो मिक्स कर रहे हैं। आपसे पूछा अंतिम मिश्रण में दूध कितना होगा, पहले में कितना दूध है बीस परसेंट, दूसरे में कितना दूध है अस्सी परसेंट। तो आपसे पूछा फाइनल में कितना दूध आएगा, भाई अगर बेस सेम है इक्वल क्वांटिटी मिक्स कर रहे हैं तो फाइनल में कितना दूध आएगा, इनका एवरेज हो जाएगा बीस और अस्सी का एवरेज पचास परसेंट। फाइनल mixture में दूध पचास परसेंट होगा, पानी पचास परसेंट होगा। ए ऑप्शन इस सवाल का आंसर है। बताओ आगे चलेंगे, अगला सवाल ये करिए, सवाल नंबर तीन बच्चों कौन करेगा? प्री में ऐसे ही इजी क्वेश्चंस आते हैं दोस्त, करिए। तीन बोतल है सेम कैपेसिटी की, सेम कैपेसिटी इसमें बोल दिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि धारिता सेम कैपेसिटी का मतलब तीनों mixture को, तीनों बोतल्स की इक्वल क्वांटिटी मिक्स की गई है। थर्टी, फोर्टी और ट्वेंटी फाइव परसेंट इसमें ऑरेंज जूस भरे हैं। They are filled with completed completely by adding apple juice. इनमें थर्टी, फोर्टी और पच्चीस परसेंट है ऑरेंज जूस, अब बाकी बचे हुए में हमने भर दिया एप्पल जूस। अब इन तीनों बोतल को एक बड़े बर्तन में खाली किया गया। तो आपसे पूछा एप्पल जूस का क्या परसेंटेज होगा mixture में, आपने तीनों की सेम क्वांटिटी को मिक्स किया है। जब सेम क्वांटिटी को मिक्स किया, इसमें थर्टी परसेंट मेरे दोस्तों एप, एप ऑरेंज जूस है, इसमें चालीस परसेंट है, इसमें पच्चीस परसेंट है, तो जो mixture बनेगा उसमें ऑरेंज जूस कितना आएगा भाई, इन तीनों का एवरेज तीस, चालीस, सत्तर और पच्चीस पिचानवे बटे तीन।
यानी कि कितना आ जाएगा मेरे दोस्तों, ये आएगा अभी इकतीस सही दो बटा तीन परसेंट। ये फाइनल mixture में ऑरेंज जूस का परसेंटेज है, ऑरेंज जूस का। आपसे पूछा है एप्पल जूस का, एप्पल का परसेंटेज। टोटल तो 100 परसेंट है, 100 परसेंट में से इतना ऑरेंज है तो बाकी का क्या है एप्पल, तो 100 में से इकतीस सही दो बटे तीन को घटाएंगे, माइनस करेंगे तो बचेगा कितना, sixty eight is to one by three बचेगा जी। हाँ, sixty eight is to one by three percent आपके एप्पल जूस का परसेंटेज आएगा। डी ऑप्शन करेक्ट है। क्या दिक्कत है? अगला सवाल बनाएगा, सवाल नंबर है आपके सामने चार। करो दोस्त, कौन करेगा? बहुत ही बढ़िया सवाल है, एकदम गोरा सा सवाल है, बनाइएगा। परेशान मत हो रोशन कुमार, रोशन कुमार के मॉक में 105 आ रहे हैं, 105 कोई बहुत खराब स्कोर नहीं है, उसको थोड़ा और इंप्रूव करो। हम। जी बताइएगा। अगला सवाल है, बेहतरीन सवाल। मौज आ रही है ना आप लोगों की? सवाल आपको दिखाई दे रहा है कि बड़ा करने की जरूरत है? हाँ ये कर दिए। देखो सॉल्यूशन ए में लिक्विड एक्स वाई जेड है दो तीन चार के रेशियो में, सॉल्यूशन बी में एक्स वाई है पांच सात के रेशियो में, सॉल्यूशन सी में वाई और जेड है पांच चार के रेशियो में। थ्री लीटर ऑफ ए, ए का तीन लीटर, बी का दो लीटर और सी का पांच लीटर मिक्स किया जाता है जिससे कि एक नया सॉल्यूशन बने। तो आपसे पूछा लिक्विड वाई का परसेंटेज क्या होगा नए सॉल्यूशन में, लिक्विड वाई का परसेंटेज। अब सुनो, बहुत ही बेसिक सा सवाल है, लिक्विड वाई का परसेंटेज पूछा है तो वाई पे ध्यान दो। आपके पास तीन सॉल्यूशन है ए बी सी, इनको मिक्स किया गया, किस रेशियो मिक्स किया गया है? हमने ए का दो लीटर लिया है, बी का पांच लीटर लिया है और सी का जो है हमने, सॉरी ए का तीन लीटर लिया है, बी का दो लीटर लिया है और जो है सी का पांच लीटर लिया है। हमने इस रेशियो में तीनों को मिक्स किया है। आपसे पूछा फाइनल mixture में वाई का परसेंटेज कितना होगा, तो वाई पे ध्यान दो भाई। लिक्विड ए में एक्स वाई जेड का रेशियो दो तीन चार है, तो वाई कितना है दोस्तों, तीन है, आउट ऑफ टोटल पांच चार नौ, यानी कि लिक्विड ए में वाई का परसेंटेज कितना है वन बाई थ्री। लिक्विड बी में कितना है, लिक्विड बी में एक्स और वाई का रेशियो पांच सात, एक्स वाई का रेशियो पांच सात है, तो वाई कितना है भाई, टोटल पांच सात बारह हो गया, टोटल बारह होगा, उसमें से वाई कितना है सात पार्ट। ठीक, इसके बाद लिक्विड सी में देखेंगे वाई जेड का रेशियो पांच चार है, वाई और जेड का रेशियो पांच चार है, तो वाई कितना है पांच, आउट ऑफ टोटल कितना नौ, पांच बटे नौ। वाई कितना भाई टोटल नौ है, उसमें से वाई है फाइव बाई नाइन पार्ट। आपसे पूछा फाइनल mixture में वाई का परसेंटेज क्या होगा, बताइएगा।
तो it's a question of deviation. भाई यहां थ्री का वन बाई थ्री वाई है, यहाँ थ्री लीटर का वन बाई थ्री वाई है, कितना आएगा वन। यहाँ दो का सात बटे बारह वाई है, कितना है भाई सात बटे छह। यहाँ फाइव का फाइव बाई नाइन है, कितना है पच्चीस बटे नौ। आप बोलोगे जी sir out of total, total कितना हो गया दोस्तों, टोटल हो गया तीन दो पांच पांच दस। ठीक है भाई, ये आ गया वाई का परसेंटेज। तो यहां पे छह और नौ मेरे दोस्तों आपका एटीन आ जाएगा। तो अठारह एलसीएम ले लेंगे मेरे दोस्तों, तो अठारह छह तीन अठारह इक्कीस और नौ दूनी अठारह और पचास, आठ एक नौ और दो एक तीन पांच आठ, एट्टी नाइन। तो एट्टी नाइन बाई एक सौ अस्सी आ गया मेरे प्यारे भी। बात समझे कि नहीं? आप बोलोगे जी सर। ये out of total mixture Y का जो है कंसंट्रेशन आ गया। इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करके पूछा है इंटू हंड्रेड परसेंट मेरे दोस्तों जीरो से जीरो कट जाएगा, आठ सौ नब्बे बटे अठारह, आठ सौ नब्बे को अठारह से भाग देना है तो अठारह पंजे नब्बे होता है, तो अगर पचास परसेंट से कम आएगा, पचास परसेंट से कम आएगा, कितना कम है दस बटे अठारह है ना, पचास परसेंट से कम आएगा लेकिन उनचास से ज्यादा आएगा। बी ऑप्शन करेक्ट है। फिफ्टी परसेंट से कितना लेस है, टेन बाई एटीन लेस है, यानी कि मोर देन जो है वन परसेंट रहेगा। तो फोर्टी नाइन परसेंट इस क्वेश्चन का आंसर आएगा अप्रोक्स में। बताइए, it's a very very classical question. मैं ssc की तैयारी कर रहा था, वो बीए कर रही थी। मैं ssc की तैयारी कर रहा था, वो एमए कर रही थी। मैं ssc की तैयारी कर रहा था, वो नौकरी कर रही थी। एमए करने के बाद कौन सी नौकरी लग गई? कल शनिवार को उसका ब्याह है और रविवार को हमारा ssc का पेपर है। अरे जन चिंता मत करो, तनख्वाह ज्यादा नहीं मिल रही होगी उसको। <laughs> आगे चलते हैं, अगला सवाल। तुम एक लाइन ऐड करना भूल गए, अगर ssc नहीं हुआ तो उसके दो बच्चे होंगे और मैं अगले साल के ssc की तैयारी करूंगा। A milkman has a पंद्रह लीटर ड्रम, एक दूध वाले के पास पंद्रह लीटर का ड्रम है जिसमें नौ लीटर दूध है, ठीक है। उसने ड्रम को पानी से भर दिया। अब मिश्रण का उसने आधा लीटर निकाला, तो निकाले गए मिश्रण में दूध की मात्रा कितनी है, दूध कितना है बताओ, जवाब दो, दूध कितना है। तो भाई अगर पंद्रह लीटर उसके पास ड्रम है तो उसमें से दूध है नौ, तो वाटर कितना होगा छह, यानी कि मिल्क वाटर का जो रेशियो नौ रेशियो छह है, यानी कि मेरे दोस्तों थ्री रेशियो टू। अभी तीन से काटेंगे, मिल्क वाटर का रेशियो थ्री रेशियो टू है। अगर आप मेरे प्यारे भाई इसमें से आधा लीटर निकालोगे, आधा लीटर का मतलब 500 सौ एम एल mixture निकालोगे तो वो तीन अनुपात दो में ही निकलेगा, यानी कि तीन पाँच सौ एम एल को तीन अनुपात दो में बांटेंगे तो 300 एम एल आपका मिल्क निकलेगा, 200 एम एल आपका वाटर निकलेगा। तो आपका मिल्क कितना निकलेगा, 300 एम एल। सी ऑप्शन इस सवाल का आंसर है।
ये बिल्कुल आसान सी बात थी, हम आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। सवाल नंबर छह, जवाब दीजिएगा, करो दोस्त। <laughs> One cup has juice and water in the ratio five ratio two. एक कप पे जूस वाटर है पांच दो के रेशियो में, जबकि दूसरे कप में सेम कैपेसिटी का है। देखिए ध्यान सुनेगा, ये सेम कैपेसिटी बहुत ही अच्छा वर्ड है। दूसरा कप है सेम कैपेसिटी का, उसमें सात चार का रेशियो है। दोनों कंटेंट, दोनों कप के कंटेंट को एक बड़े बर्तन में डाला जाता है। तो आपसे पूछा फाइनल रेशियो क्या होगा वाटर से जूस का, वाटर से जूस का फाइनल रेशियो पूछा है। तो भाई आपके पास ना दो हैं, है ना, दो कप है जिसमें जूस वाटर का रेशियो पहले में कितना है, पहले में पांच अनुपात दो है, दूसरे में कितना है बच्चों, सात अनुपात चार है, दूसरे में है प्यारे स्टूडेंट सेवन रेशियो फोर। अब इन दोनों को मिक्स किया जाता है मेरे प्यारे भाई, अब दोनों जो है सेम कैपेसिटी के हैं, सेम कैपेसिटी के, तो यहाँ कैपेसिटी तो सेम करो भाई। यहाँ टोटल कितना है, यहाँ टोटल पांच दो सात हो रहा है, यहाँ सात चार ग्यारह हो रहा है, तो गलत बात है। तो यहाँ ग्यारह से गुणा करेंगे अपन लोग और यहाँ सात से गुणा करेंगे तभी तो सेम होगा सतहत्तर। मिक्स कर दो दोनों को, है भाई मिक्स कर देंगे, ग्यारह पंजे पचपन और उनचास, एक सौ चार हो गया, और ग्यारह दूनी बाईस और अट्ठाईस आपका पचास हो गया, तो ये आ गया बावन रेशियो पच्चीस। तो फाइनल mixture में जूस और वाटर का रेशियो जो होगा बावन पच्चीस होगा। अब गल जो है जल्दबाजी में आंसर मत लगा देना। पूछा है फाइनल mixture में पानी का वाटर से जूस का पूछा है, वाटर से जूस का पूछा उल्टा पच्चीस रेशियो बावन आएगा, उल्टा पूछ लिया है। डी ऑप्शन करेक्ट है। ये जूस से वाटर का आया है, पूछा किससे, पानी का रस से पूछा है, रिवर्स पूछा है। आगे चलते अगला सवाल ही बताइएगा जल्दी से। हाँ, now this is very very good quality question, important है। mixture ए कंटेन्स, इस mixture ए में चॉकलेट दूध का रेशियो चार तीन है, mixture बी में चॉकलेट दूध का रेशियो पांच दो है। ए और बी को पांच छह के अनुपात में मिला के एक मिश्रण बनाया गया है, तो नए mixture में चॉकलेट का परसेंटेज कितना होगा अप्रोक्स आपको बताना है। तो भैया ध्यान सुनिएगा, mixture ए है जिसमें चॉकलेट है और आपका मिल्क है, चॉकलेट मिल्क का रेशियो फोर रेशियो थ्री है और mixture बी में चॉकलेट मिल्क का रेशियो फाइव रेशियो दो है। इन दोनों को मिक्स किया जाता है फाइव रेशियो सिक्स के रेशियो में। तो mixture में चॉकलेट का परसेंटेज क्या होगा नए mixture में, तो पांच छह के रेशियो मिक्स करना है। तो सबसे पहले इक्वल बनाओ भाई, ये भी सात है ये भी सात है, घबराने की जरूरत नहीं है, इक्वल नहीं होना चाहिए, पांच छह के रेशियो में होना चाहिए। तो भाई यहाँ पांच से गुणा कर देंगे, यहाँ आप छह से गुणा कर देंगे, और जब दोनों को मिक्स करेंगे तो टोटल कितना बनेगा बच्चों, टोटल बनेगा सात गुणा पांच और सात गुणा छह, सात गुणा ग्यारह, सेवेंटी सेवन बनेगा बच्चों टोटल सेवेंटी सेवन। भाई अगर मिक्स कर देंगे तो कितना बन जाएगा पैंतीस, और ये बयालीस, सेवेंटी सेवन बनेगा। उसमें से टोटल सेवेंटी सेवन चॉकलेट कितना होगा, बीस चॉकलेट यहां से आएगा और जो है आपका तीस यहां से आएगा, बीस और तीस पचास, फिफ्टी होगा चॉकलेट। परसेंटेज में आपको निकालना है, तो परसेंटेज में देखो ये तो आएगा नहीं क्योंकि पचास परसेंट से ज्यादा है आंसर। अगर सतहत्तर का, आप देखो दो ऑप्शन बचे, अगर सतहत्तर का सत्तर परसेंट देखा जाए, सेवेंटी सेवन का सत्तर परसेंट कितना होता है, सात सत्ते उनचास है भाई, और ये फोर पॉइंट नाइन, तिरपन पॉइंट नाइन आएगा, लेकिन ये पचास है तो आंसर सिक्सटी नाइन से कम आएगा हल्का, तो ये ऑप्शन आएगा सिक्सटी फाइव। भाई सतहत्तर का अगर मैं सत्तर परसेंट देखता हूं तो ये आपका तिरपन पॉइंट नाइन हो रहा है, ये तो पचास ही है, तो आंसर सत्तर परसेंट से काफी कम होना चाहिए, तो डी ऑप्शन यहां पे बैठेगा सिक्सटी फाइव परसेंट। आपसे फाइनल mixture में चॉकलेट और मिल्क का वो भी पूछ सकता है, रेशियो भी पूछ सकता है, चॉकलेट और मिल्क का रेशियो भी आप निकाल सकते हैं यहां से। अगला सवाल देखिएगा, सवाल है आपके सामने बच्चों आठ, बनाओ जल्दी से। हाँ जी <laughs> सवाल है the ratio of acid and water in solution A and B पंद्रह रेशियो ग्यारह और चार रेशियो नौ। ए और बी में एसिड वाटर का रेशियो ये है, छह लीटर ए को चार लीटर बी के साथ मिलाया जाता है। रिजल्टेंट घोल 390 ml में, परिणामी घोल का आपने 390 ml लिया है, उसमें कितना ml acid मिलाया जाए ताकि एसिड और वाटर का जो रेशियो है थ्री रेशियो दो हो जाए। ऑप्शन आपके सामने। तो सबसे पहले देखो आपके पास दो सॉल्यूशन है ए और बी, जिनमें एसिड और वाटर है। एसिड वाटर का रेशियो कितना है इसमें पंद्रह रेशियो ग्यारह, और दूसरे में बी में एसिड वाटर का रेशियो कितना है चार रेशियो नौ। इन दोनों को मिलाया जाता है, किस रेशियो मिलाया जाता है, ए का छह लीटर और बी का चार लीटर मिलाया जाता है। तो ए का छह बी का चार यानी कि तीन अनुपात दो के रेशियो मिलाया जाता है बच्चों, थ्री रेशियो दो के रेशियो में, छह लीटर ए चार लीटर बी। तो जब ए का छह लीटर बी का चार लीटर थ्री रेशियो दो के रेशियो मिलाएंगे तो फाइनल mixture में मेरे प्यारे भी आप बताओ एसिड वाटर का रेशियो बनेगा कितना। पहले सेम करो, पंद्रह ग्यारह छब्बीस, चार नौ तेरह, यहां भी छब्बीस कर लेते, दो से गुणा हो गया। अब ये सेम हुआ है, लेकिन सेम थोड़ा ना करना आपको, तो तीन अनुपात दो के रेशियो मिक्स करना है प्यारे बच्चे। तो भाई यहां तीन से मल्टीप्लाई करेंगे, यहां दो से मल्टीप्लाई करेंगे और अपन लोग इनको मिक्स कर देते हैं। तो जब आप मिक्स करोगे तो आप बताओ एसिड कितना आएगा, एसिड आएगा पंद्रह तिया पैंतालीस और ये चार चौक सोलह, पैंतालीस में सोलह जोड़ेंगे दोस्तों आपका सिक्सटी वन रेशियो। वाटर कितना आएगा ग्यारह तिया तैतीस और तैतीस में आप चार नाम छत्तीस जोड़ेंगे मेरे प्यारे भाई तो आपका sixty nine, sixty one ratio sixty nine. ये फाइनल mixture में मेरे प्यारे बच्चे एसिड से वाटर का रेशियो आ गया, आ गया सभी बच्चों का। फाइनल mixture में ये एसिड से वाटर का रेशियो है। पूछा है इस रिजल्टेंट mixture का आपने 390 ml लिया, 390 ml। इस 390 ml में कितना एसिड मिलाया जाए कि एसिड वाटर का रेशियो थ्री रेशियो दो हो जाए? कितना एसिड मिलाया जाए कि एसिड वाटर का रेशियो थ्री रेशियो दो हो जाए? कितना एसिड मिलाया जाए बच्चों, ये सवाल है आपसे, करो। कितना एसिड आप मिलाया जाए कि एसिड वाटर का जो रेशियो है थ्री रेशियो दो हो जाए। अब ध्यान सुनेगा, इसमें एसिड आप मिला रहे हैं तो वाटर तो सेम होना चाहिए ना भाई, ध्यान सुने, वाटर तो सेम होना चाहिए ना। यहां वाटर 69 है, यहां वाटर 2 है, आप एसिड मिला रहे हो, वाटर तो सेम होना चाहिए, वाटर को सेम करना होगा। 69 है, यहाँ 2 है, तो भाई यहाँ अपन लोग 2 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, यहाँ अपन लोग 69 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। तो यानी कि एसिड कितना था पहले, इकसठ दूनी 122 था, अब एसिड कितना हो गया मेरे दोस्तों, 138 हो गया, 138। पहले 122 था, अब आपका हो गया जी 138, 138 नहीं, ये तीन गुना है ना, 180 और 27, 207। पहले 122 था, अब 207 हो गया, तो कितना बढ़ गया मेरे दोस्तों, 5, 85। तो 85 यूनिट आपको ऐड करना होगा एसिड। पहले 122 था, अब आपका 207 हो गया, तो 85 आपको यहां पे ऐड करना होगा। आपने mixture कितना लिया था, 390 ml। Mixture है कितना मेरे प्यारे भाई, ये टोटल है कितना बताओ, 61 और 69 होता है दोस्तों यहाँ पे दो, 130, 130 का दोगुना 260 है, ये कितना हो रहा है 260। सवाल में 260 की वैल्यू 390 ml दे रखी है, डेढ़ गुना, 1.5 टाइम्स, डेढ़ गुना दे रखी है। तो भाई ये 85 की वैल्यू भी आपका डेढ़ गुना आनी चाहिए, 85 इंटू 1.5 लीटर। आप 17 का मल्टीपल भी चेक कर सकते थे ऑप्शन में, 17 का मल्टीपल ये वाला नहीं है, 17 सत्ते एक सौ उन्नीस साठ, ये बिल्कुल डी ऑप्शन 17 का मल्टीपल है। आप 17 का यहां से मल्टीपल भी चेक कर सकते थे ऑप्शन से, ये आपको कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है क्योंकि यहां 85 आ रहा है, 85 में 17 प्राइम नंबर है। Only D option is the multiple of 17। Solve करना चाहते हैं तो टोटल कितना mixture लिया, 390, टोटल है कितना 130 और मल्टीप्लाई बाई 2 है 260, 260 की वैल्यू 390 है, डेढ़ गुना, तो this should be डेढ़ गुना, 120 और 7.5। बहुत ही बढ़िया सवाल है बच्चों, सभी बच्चों को समझ में आया होगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन करेंगे, सवाल नंबर 9 आपके सामने, one of the best quality question of mixture. जवाब दीजिएगा जी, कौन करेगा? जिस बच्चे ने सवाल करा उसकी नौकरी लगेंगी 40।
हाँ मौज आ रही है। <laughs> इंद्रेश कुमार सिंह कह रहे हैं ठंड बढ़ने लगी है, अपना ख्याल रखना, क्योंकि आंसू पहुंचने वाले मिल जाते हैं लेकिन नाक पहुंचने वाला कोई नहीं मिलेगा। वाह बेटे, इनको नाक पहुंचने वाला भी कोई चाहिए, जैसे वीआईपी हो रहे हैं ना ये। देर आर टू ड्रम्स, दो ड्रम्स हैं, each containing a mixture of paint A and B. दो ड्रम्स है, दोनों में पेंट ए पेंट बी का mixture है। ये जो सवाल है ये प्री का ही पूछा हुआ था, जो पिछला करवाया है, समझ समझना कि ये नहीं आएगा क्वेश्चन। दो छोटे छोटे सवाल मिक्स है बस इसमें। हाँ, ए बी का मिश्रण है, आपके पास दो ड्रम है, ड्रम वन में ए बी का रेशियो अट्ठारह सात है, ड्रम वन और टू से मिश्रण तीन चार के रेशियो मिलाया जाता है, ड्रम वन और ड्रम टू को तीन चार के रेशियो मिलाया जाता है। और इस फाइनल mixture में ए और बी का रेशियो है तेरह रेशियो सात, ए बी का रेशियो तेरह रेशियो सात है। तो आपसे पूछा है ड्रम टू में, ड्रम टू में ए और बी का रेशियो बताइएगा। बहुत अच्छा सवाल है, कौन करेगा? रिवर्स क्वेश्चन है, आप इसको Alligation से भी कर सकते हो, डेविएशन से भी कर सकते हो, mixture के कंसेप्ट से भी कर सकते हो, जैसे आपको पसंद आए। आपके पास दो ड्रम हैं, ड्रम वन और ड्रम टू, दोनों ही ड्रम में पेंट ए और पेंट बी का mixture है। दोनों ड्रम वन और ड्रम टू को तीन रेशियो चार के रेशियो मिक्स किया जाता है। ड्रम वन और ड्रम टू को थ्री रेशियो फोर के रेशियो में मिक्स किया जाता है। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। अब ना किसी पे भी ध्यान दे लो, चाहे पेंट ए पे ध्यान दे लो चाहे पेंट बी पे ध्यान दे लो, इच्छा आपकी है। मैं पेंट ए पे ध्यान दे लेता हूं। ड्रम वन में ए और बी का रेशियो अट्ठारह सात है, ड्रम वन में ए और बी का रेशियो अट्ठारह सात है। तो बताओ ड्रम वन में ए है कितना? भाई अट्ठारह है, आउट ऑफ टोटल अट्ठारह सात पच्चीस, एक बटे पच्चीस चार परसेंट, तो अट्ठारह बटे पच्चीस बहत्तर परसेंट। तो ड्रम वन में बहत्तर परसेंट पेंट ए है। मुझे नहीं पता ड्रम टू में कितना परसेंट पेंट ए है, लेकिन जब आप दोनों ड्रम को मिक्स करते हो, जो फाइनल mixture बना है, फाइनल mixture, उसमें ए बी का रेशियो तेरह सात है, तो ए कितना है? तेरह है, आउट ऑफ टोटल कितना? बीस, एक बटे बीस पांच परसेंट, तेरह बटे बीस पैंसठ परसेंट। तो फाइनल mixture में सिक्सटी फाइव परसेंट आपका पेंट ए है। तो कोई मुझे ये बता सकता है कि ड्रम टू में कितना परसेंट पेंट बी होगा? कौन बताएगा कि ड्रम टू में कितना परसेंटेज पेंट ए होगा? बताओ। ये आप Alligation से भी निकाल सकते हैं, मुझे तो डेविएशन पसंद है। अगर ओवरऑल 65 परसेंट है तो ये भी 65 होना चाहिए, ये भी 65 होना चाहिए। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। यहाँ 7 परसेंट एक्स्ट्रा है मेरे प्यारे भी, है ना एक्स्ट्रा? यहाँ तीन में ये तीन का सात परसेंट एक्स्ट्रा इक्कीस, तो बैलेंस करने के लिए इक्कीस परसेंट माइनस कर देंगे बटे चार।
है ना, 21% माइनस करेंगे बटे चार, ये चार है ना ड्रम टू में, तो यानी कि कितना आएगा, पैंसठ चौका दो सौ साठ, दो सौ साठ में से इक्कीस घटाएंगे दो सौ उनतालीस बटे चार परसेंट। बोलो बात समझे आप? बोलोगे हाँ जी सर। यानी कि ड्रम टू में जो पेंट ए का परसेंटेज है वो दो सौ उनतालीस बटे चार परसेंट है। ड्रम टू में दो सौ उनतालीस बटे चार परसेंट का मतलब दो सौ उनतालीस बटे चार सौ, यानी कि ड्रम टू में, ड्रम टू में अगर टोटल चार सौ है, अगर टोटल पेंट चार सौ है तो उसमें से ए कितना है दो सौ उनतालीस, ए दो सौ उनतालीस है तो बी कितना होगा, बी होगा भी चार सौ में से दो सौ उनतालीस माइनस करेंगे वन सिक्सटी वन आपका बी होगा, सी ऑप्शन आंसर है। तो ड्रम टू में मेरे प्यारे भाई ए और बी का जो रेशियो है two thirty nine ratio one sixty one है। ठीक है, बहुत ही अच्छा सवाल था, सभी बच्चे समझ पाए। अगला क्वेश्चन करेंगे सवाल नंबर दस, बनाओ जल्दी से फटाफट। हाँ। लक्ष्मण किशोर कह रहे हैं use alligation sir, I will not use alligation. जी ये बताइएगा, in an X litre solution of alcohol and water, alcohol water के एक्स लीटर सॉल्यूशन में अल्कोहल और वाटर का रेशियो फाइव रेशियो सात है। यदि पांच लीटर अल्कोहल और ग्यारह लीटर वाटर सॉल्यूशन में ऐड किया जाए तो अल्कोहल का जो परसेंटेज होगा रिजल्टिंग सॉल्यूशन में वो चालीस परसेंट होगा। तो आपसे पूछा है एक्स का मान क्या है, what is the value of x. बच्चों करो, कौन करेगा? देखिए स्टूडेंट, किसी सवाल में आपको इनिशियल रेशियो दिया है, उसमें चेंज दिया है, फाइनल रेशियो दिया है, तो क्या ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड नहीं है बेटा? अट्ठारह बटे पच्चीस की परसेंटेज वैल्यू है प्रतीक्षा। आपके पास अल्कोहल वाटर का एक सॉल्यूशन है, कितना सॉल्यूशन है? एक्स लीटर, इसमें अल्कोहल वाटर का रेशियो कितना है? पांच रेशियो सात। आप बोलोगे जी सर बहुत बढ़िया, हुआ क्या, आपने इसमें पांच लीटर अल्कोहल और ग्यारह लीटर पानी मिला दिया, पांच लीटर अल्कोहल ग्यारह लीटर पानी मिला दिया। अब क्या हुआ, जो रिजल्टेंट सॉल्यूशन बना है उसमें अल्कोहल चालीस परसेंट है। अगर अल्कोहल चालीस परसेंट है तो बाकी का बचा वाटर है साठ परसेंट, यानी कि अल्कोहल वाटर का रेशियो कितना है? दो रेशियो तीन। पूछा एक्स का मान, एक्स मतलब इनिशियल सॉल्यूशन कितना था, इनिशियल सॉल्यूशन। तो this is a question of cross multiplication method. पांच तिया पंद्रह, सात दूनी चौदह, डिफरेंस कितना आएगा बच्चों? एक। एक की वैल्यू कितनी होगी बच्चों? ग्यारह दूनी बाईस और पांच तिया पंद्रह, बाईस और पंद्रह का डिफरेंस सात, तो एक की वैल्यू आ गई जी सात लीटर। बात समझे? इनिशियल सॉल्यूशन था मेरे प्यारे भाई आपका पांच और सात बारह, तो बारह की वैल्यू आ जाएगी जी बारह गुणा सात, यानी कि चौरासी लीटर आपका इनिशियल सॉल्यूशन है। ए ऑप्शन है इसका मान, खत्म।
जिस सवाल में आपको इनिशियल रेशियो दिया उसमें चेंज दिया, आपको फाइनल रेशियो दिया है, वहां आंख बंद करके क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड का इस्तेमाल कर दीजिए। आगे चलेंगे स्टूडेंट, अगला सवाल आएगा, सवाल नंबर है आपके सामने ग्यारह नंबर। बच्चों जवाब दो दोस्त, कौन करेगा? हे भगवान। अक्षय कुमार कह रहे हैं सर समझ नहीं आ रहा है, थोड़ा बेसिक से <laughs> बेसिक वाला आ गया। <laughs> बेटा ए बेटे, चार दिन बाद पेपर है, इनको बेसिक जानना है, हैं? <laughs> ये तो वही बात हो गई। <laughs> शादी के कार्ड छप चुके हैं, सारी तैयारी हो चुकी है, रिश्तेदार घर में आ चुके हैं, अब शादी कैटरीना से हो रही है कि ताड़का से हो रही है ये पता करना है। अब काम सारा पहले ही हो चुका है। <laughs> जल्दी से जवाब दो, क्या उत्तर है इस सवाल का? एकदम गोरा सवाल है आपकी तरह। <laughs> देखो, एक दूध वाले के पास दूध का एक बर्तन है जिसमें सात पार्ट दूध है, तीन पार्ट पानी है। ग्राहकों को बेचने से पहले उसने इस मिश्रण के कुछ हिस्से को पानी से बदल दिया, कुछ mixture निकाल के उसको पानी से रिप्लेस कर दिया, जिससे कि आधा दूध और आधा पानी हो जाए। तो कंटेनर में पानी द्वारा प्रतिस्थापित मिश्रण का भाग बताइए। आपसे पूछा कि कंटेनर का कितना हिस्सा उसने पानी से रिप्लेस किया है। देखिएगा, जब भी आप कोई mixture निकाल के पानी से रिप्लेस कर रहे हैं, that is the concept of multiplying factor. आपके पास एक इनिशियल mixture था, आप किससे रिप्लेस करो बच्चों? पानी से रिप्लेस करो। अगर आप पानी से रिप्लेस करो तो फोकस किससे पे करोगे? मिल्क पे। आपके पास एक mixture था जिसमें सात पार्ट दूध है, तीन पार्ट पानी है, तो यानी कि दूध है कितना, दूध का कंसंट्रेशन कितना है? तो आप कहोगे सर टोटल दस है, दस में से सात पार्ट पानी है, यह है दूध का कंसंट्रेशन। आपने कुछ mixture निकाला और सेम क्वांटिटी पानी मिला दिया, सपोज मल्टीप्लाइंग फैक्टर लगा के अब फाइनल जो mixture बना है उसमें आधा दूध आधा पानी है, यानी कि फाइनल mixture में दूध का कंसंट्रेशन कितना है, आधा दूध आधा पानी, एक बटे दो है। तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर के की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहां से मेरे दोस्तों, अभी दो से दस जा रहा पांच बार, पांच बटे सात, तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर फाइव बाई सेवन आया है। तो आपने mixture का कितना पार्ट रिप्लेस किया है, two by seven. Five by seven is the multiplying factor, then you are replacing two by seven part, that means B option is correct.
ठीक, तरीका नंबर वन। दूसरा तरीका देखिएगा, आपके पास एक mixture है, दूध पानी है भैया, उसमें कितना दूध है, उसमें मिल्क है सात, वाटर है तीन, मिल्क है सात, वाटर है तीन। आपने mixture का कुछ हिस्सा निकाला और पानी से बदल दिया, मिल्क वाटर का रेशियो आधा आधा हो गया, आधा मिल्क आधा पानी, यानी कि टोटल तो दस ही होना चाहिए ना, अगर टोटल दस है तो दस ही होना चाहिए, पांच है तो मेरे दोस्ते पांच हुआ। आपने पानी से रिप्लेस कर दिया, mixture निकाल के पानी ऐड कर दिया, पानी डिस्टर्ब हो गया, मिल्क तो नहीं हुआ भाई। आपने मिल्क सात था, मिल्क सात से पांच रह गया, आपने मिल्क कितना निकाला है, दो बटे सात, मिल्क आपने दो बटे सात निकाला है तो mixture भी दो बटे सात ही निकाला होगा, ये आंसर है। वाटर पे ध्यान नहीं देंगे, मिल्क पे ध्यान देंगे। मिल्क अगर आपने टू बाई सेवन पार्ट निकाला है तो mixture भी टू बाई सेवन पार्ट ही निकला होगा। बहुत ही अच्छा सवाल था, आगे चलेंगे, सवाल नंबर आपके सामने आएगा बच्चों बारह। दूसरा तरीका था ये, करो। एक बोतल डिटॉल से भरी है, बहुत बढ़िया, इसमें से एक तिहाई निकाल लेते हैं, फिर इसे भरने के लिए बोतल में उतना ही पानी डाल देते हैं। यह प्रोसेस चार बार किया जाता है, यह प्रोसेस चार बार, this operation is done four times. अगर ये बोला होता ना this operation is done four more times, चार बार और दोहराई गई, तो टोटल प्रोसेस होता पांच बार, या मोर शब्द नहीं लगाए तो टोटल चार बार ही प्रोसेस किया गया है। तो फाइनल रेशियो आप बताइए डिटॉल से वाटर का बोतल में, डिटॉल से वाटर का रेशियो कितना होगा बोतल में, ठीक है। एक बोतल भरी हुई है डिटॉल से, वन थर्ड इसमें निकाल लेते हैं, पानी से प्लेस कर लेते हैं, वन थर्ड, वन थर्ड आप निकाल रहे हैं तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर कितना आएगा, दो बटे तीन। ये एक बार का मल्टीप्लाइंग फैक्टर है। आपने प्रोसेस चार बार किया तो चार बार का कितना होगा जी ये, तो दो की पावर चार सोलह, तीन की पावर चार इक्यासी। तो चार बार प्रोसेस करने के बाद बर्तन में आप पानी से प्लेस किया ना, बर्तन में डिटॉल सोलह होगा और टोटल आपका इक्यासी होगा। तो डिटॉल और पानी का रेशियो क्या होगा भाई, डिटॉल सोलह है, टोटल इक्यासी है, पानी कितना होगा, इक्यासी में से सोलह घटाइएगा पैंसठ, तो सोलह रेशियो पैंसठ इस सवाल का आंसर है, बी ऑप्शन करेक्ट है। मुझे लगता है ये बात आपको अच्छे समझ में आई है। करिए सवाल नंबर तेरह फटाफट करेंगे दोस्त। सवाल दो हज़ार उन्नीस के मेंस का है, बताओ जल्दी से ध्यान दीजिएगा।
बहुत ही प्यारा सवाल है, कौन स्टूडेंट इस सवाल को करने की ताकत रखता है? एक बर्तन में एसिड और पानी का घोल है, एसिड पानी का, जिसमें पानी कितना है? चौसठ परसेंट, ठीक है, पानी चौसठ है। बर्तन में से चार लीटर घोल निकालते हैं और उतनी ही मात्रा में पानी मिला देते हैं, है ना, पानी से हमने रिप्लेस किया। रिजल्टेंट mixture में थर्टी परसेंट एसिड है, रिजल्टेंट mixture में कितना एसिड है? थर्टी परसेंट एसिड है। तो आपसे पूछा है बर्तन में शुरुआत में घोल, बर्तन में शुरुआत में घोल में पानी कितना था, इनिशियल सॉल्यूशन में वाटर की क्वांटिटी आपसे पूछी है। तो भाई पहले मेरे ये तो निकाल कि इनिशियल सॉल्यूशन है कितना। अब आप यहां पे किससे रिप्लेस कर रहे हो? पानी से रिप्लेस कर रहे हो, पानी से। तो हम फोकस किस पे करेंगे? एसिड पे। एसिड पे फोकस करो दोस्त। आपके पास एक सॉल्यूशन है जिसमें पानी 64 है। अगर पानी 64 है तो एसिड कितना होगा? 36 परसेंट। भाई 100 में से चौसठ घटाएंगे, 36 परसेंट मेरे दोस्तों आपका एसिड है, 36 परसेंट एसिड है। आपने कुछ mixture निकाला, पानी से रिप्लेस करा, सपोज मल्टीप्लाइंग फैक्टर के है, फाइनल mixture में कितना एसिड हो गया? 30 परसेंट एसिड हो गया फाइनल mixture में। तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर आया जी तीस बटे छत्तीस, यानी कि पांच बटे छह। मल्टीप्लाइंग फैक्टर पांच बटे छह आया। अगर मल्टीप्लाइंग फैक्टर पांच बटे छह है तो आपने रिप्लेस कितना किया है? एक बटा छह। मल्टीप्लाइंग फैक्टर पांच बटे छह तो आपने एक बटा छह रिप्लेस किया है टोटल mixture का, यानी कि टोटल mixture अगर छह है तो आपने एक पार्ट रिप्लेस किया है। आपने रिप्लेस कितना किया? चार लीटर। एक की वैल्यू चार लीटर है तो छह की वैल्यू चौबीस लीटर है, यानी कि total mixture, total solution चौबीस लीटर है। टोटल सॉल्यूशन पूछा होता तो चौबीस लीटर आ जाता, लेकिन इससे भी एक लेवल आगे पूछा, पूछा है पानी की मात्रा कितनी थी इनिशियली, चौबीस लीटर सॉल्यूशन है, इनिशियली कितना पानी था? चौसठ परसेंट, तो चौबीस का चौसठ परसेंट मेरे दोस्तों आपका पानी है, ये आपका वाटर आ गया। चौबीस का चौसठ परसेंट चार चौक सोलह, छह यूनिट डिजिट आएगा, ये तो उत्तर नहीं हो सकते। चौबीस का साठ परसेंट ही चौदह पॉइंट चार होता है, तो साठ परसेंट चौदह पॉइंट चार से ज्यादा आएगा, ये उत्तर होगा दोस्तों, ये नहीं होगा। पंद्रह दशमलव तीन छह लीटर इस सवाल का आंसर है, और ये मेंस का सवाल है दोस्तों, और ऐसा सवाल प्री में भी आता है। कर पाओगे उड़ उड़ के? चौबीस का सिक्सटी फोर परसेंट आपका वाटर है। एक सवाल और करिएगा, सवाल नंबर चौदह, ये बताओ जल्दी से। ये वाला जो सवाल है ये है 2020 के प्री का। देखिए बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट पैटर्न पे आते हैं, जो शुरू के चार पांच टाइप मैंने आपको करवाए ना, सबसे ज्यादा जो mixture का सवाल आता है ना पेपर में, वो ये वाले आते हैं, ये वाला और ये वाला, लेकिन इसको सारे बच्चे कर लेते हैं। तो मैं आपको वो भी करवाऊंगा जो थोड़े कम आते हैं लेकिन बच्चों को परेशान बहुत करते हैं। ये बताओ चौदह नंबर बना दो।
क्या आंसर है इस सवाल का? सवाल है एक सॉल्यूशन में एसिड और वाटर है चार पांच के रेशियो में, बहुत बढ़िया। बीस परसेंट सॉल्यूशन को रिप्लेस कर देते हैं पानी से, तो आपसे पूछा है एसिड और वाटर का रेशियो कितना होगा नए सॉल्यूशन में। आप यहां पे बीस परसेंट सॉल्यूशन को पानी से रिप्लेस कर रहे हो, किससे? पानी से। तो हम फोकस किस पे करेंगे बच्चों? एसिड पे फोकस करेंगे। आपके पास एक सॉल्यूशन है, एसिड वाटर का रेशियो चार रेशियो पांच है, तो इसमें एसिड कितना है भाई? एसिड है चार part out of total now. Total नौ में से चार पार्ट आपका एसिड है, ये इनिशियल कंसंट्रेशन है एसिड का। आपने बीस परसेंट प्लेस कर दिया, बीस परसेंट एक बटे पांच रिप्लेस कर दिया, एक बटे पांच रिप्लेस किया, मल्टीप्लाइंग फैक्टर आएगा जी चार बटे पांच, यानी कि ये आ गया सोलह बटे पैंतालीस। यानी कि फाइनल mixture में अगर टोटल सोलह है, फाइनल mixture में मेरे दोस्तों अगर mixture टोटल सोलह है तो उसमें से टोटल पैंतालीस है तो एसिड सोलह है, टोटल mixture पैंतालीस है तो एसिड सोलह है। तो एसिड वाटर का रेशियो कितना है? एसिड है सोलह, वाटर कितना आएगा? पैंतालीस में से सोलह माइनस कर दीजिएगा, आपका उनतीस वाटर हो जाएगा। सी ऑप्शन आंसर है, खत्म। प्री में थोड़ा बेसिक है सवाल, मुझे लगता है सभी बच्चे समझ पाए हैं। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन सवाल नंबर पंद्रह, ये बताइएगा दोस्त कौन करेगा जी इस सवाल को? सर मेरे ssc cgl का फॉर्म रिजेक्ट हो गया है, अब क्या करें? हाँ यार, मैं कई दिनों से बच्चों के कमेंट देख रहा हूँ हमारे चैनल में वीडियोस के नीचे करते, सर मैंने फोटो में चश्मा लगा रखा था, मेरा फॉर्म रिजेक्ट हो गया। यार ऐसी गलती ब्लंडर कैसे कर सकते हो? ssc की तरफ से गलती बर्दाश्त है, आपकी तरफ से गलती बर्दाश्त नहीं है। और ये तो हर टीचर ने बताया है अपने चैनल पे चिल्ला चिल्ला के कि फोटो बिना चश्मे की डालनी है, फिर भी कितने बच्चों ने चश्मे के साथ फोटो खींच दी है, एक एक दो दो साल पुरानी फोटो लगा दी है, जबकि फोटो आपको लेटेस्ट लगानी होती है। अब ssc ने उसमें लिखा हुआ नोटिफिकेशन में कि हम कुछ भी बर्दाश्त नहीं करेंगे, आप उसके लिए एक बार ssc को मेल करके देख लो, बाकी तो और कुछ किया नहीं जा सकता भाई। अब from a container of vegetable oil तेरह litre of vegetable oil is taken out and replaced with another type of vegetable oil. बहुत अच्छा सवाल है। आपके पास एक वनस्पति वनस्पति घी से भरा बर्तन है, उसमें से तेरह लीटर घी आप निकालते हैं और दूसरे टाइप के वेजिटेबल ऑयल से रिप्लेस कर देते हैं। इस प्रोसेस को आपने तीन बार और दोहराया, यह प्रोसेस आपने तीन बार और दोहराया, एक बार तो पहले हम कर ही चुके हैं, तीन बार और दोहराया, थ्री टाइम्स मोर, तो टोटल प्रोसेस कितनी बार हो गया? चार बार हो गया। अब पूछा इनिशियल अमाउंट कितना है वेजिटेबल ऑयल का, यदि एट दी एंड आखिर में वेजिटेबल ऑयल और another type of vegetable oil का रेशियो ये हो गया, वेजिटेबल ऑयल और सेकंड टाइप के वेजिटेबल ऑयल का जो रेशियो है वो ये है मेरे प्यारे भाई, जवाब दीजिएगा, करो। टोटल वेजिटेबल ऑयल की क्वांटिटी कितनी है इनिशियल? देखिएगा मेरे प्यारे भाई, चार बार प्रोसेस के बाद वेजिटेबल ऑयल कितना है 2401। आप बोलोगे जी सर 2401। टोटल कितना है vegetable oil plus second type of vegetable oil total कितना है 24 और 16 40, चार हजार छियानवे, यानी कि चार बार का मल्टीप्लाइंग फैक्टर है। After four times process out of total बर्तन में इतना वेजिटेबल ऑयल बचा है। ये चार बार का मल्टीप्लाइंग फैक्टर है, एक बार का क्या होगा, फोर्थ रूट होगा, फोर्थ रूट आप लेंगे 2401 का सेवन और चार हजार छियानवे का मेरे दोस्तों आ जाएगा आठ। तो ये एक बार का मल्टीप्लाइंग फैक्टर है सेवन बाई एट। अगर मल्टीप्लाइंग फैक्टर सेवन बाई एट है बच्चों, तो आप हर बार कितना mixture रिप्लेस कर रहे हैं, वन बाई आठ पार्ट ऑफ mixture रिप्लेस कर रहे हैं। आप each time one by eight part replace कर रहे हैं, यानी कि टोटल अगर आठ है तो आप एक पार्ट रिप्लेस कर रहे हैं। आप रिप्लेस कितना कर रहे हैं, तेरह लीटर, तेरह लीटर घी से रिप्लेस कर रहे हैं। एक की वैल्यू तेरह है तो आठ की वैल्यू एक सौ चार, तो जो इनिशियल है वो एक सौ चार लीटर है मेरे प्यारे भाई वेजिटेबल ऑयल की क्वांटिटी। mixture की टोटल क्वांटिटी कभी नहीं बदलती, कि जितना आपके पास पहले था आज भी उतना ही रहेगा, कि आप mixture को रिप्लेस कर रहे हो, केवल कोई डिलीट नहीं कर रहे हो। मुझे लगता है ये बात सभी को समझ में, बिल्कुल बेसिक सा सवाल है दोस्तों। आगे की तरफ चलेंगे, सवाल नंबर सोलह ये करिएगा प्यारे भाई। ये क्वेश्चन दो हज़ार इक्कीस के मेंस में पूछा गया है। एक ही सवाल आया था mixture का, अच्छा सवाल मैं कहूंगा इसे कि बच्चे इस सवाल में परेशान हो सकते हैं। करो बच्चों, कौन करेगा सवाल को, बनाइए। हाँ स्टूडेंट्स देखिए, प्रॉफिट लॉस वाली क्लास जरूर ध्यान से देख लीजिएगा कि उनसे एक नंबर एक क्वेश्चन फिक्स है दोस्त, दो क्वेश्चन बल्कि। जी ये बताइएगा, सौ लीटर के mixture में दूध पानी का रेशियो दो रेशियो तीन है, बहुत बढ़िया। इस mixture में से दस लीटर निकाल लेते हैं और उतनी ही क्वांटिटी में दूध डाल देते हैं। इस प्रोसेस को दो बार और दोहराया गया, दो बार और दोहराया गया, मतलब टोटल प्रोसेस तीन बार हो गया। एक बार तो पहले कर चुका है, दो बार और करा, तीन बार हो गया। फाइनल mixture में दूध का परसेंटेज क्या है? फाइनल mixture में दूध का परसेंटेज पूछा है, जवाब दो, कौन करेगा? मेरे प्यारे भाई आपके पास एक mixture है सौ लीटर जिसमें दूध पानी का रेशियो है दो रेशियो तीन, ठीक है ना।
आपने क्या किया, mixture में से 10 लीटर निकाला, उतनी मात्रा में दूध डाल दिया। अब देखो यहां गड़बड़ क्या है कि दूध डाल दिया, आप दूध से रिप्लेस कर रहे हो, आप दूध से रिप्लेस करो तो फोकस किस पे करोगे बच्चों, वाटर पे फोकस करोगे। आप फोकस किस पे करोगे स्टूडेंट्स, वाटर पे फोकस करोगे। क्लियर? आप बोलोगे जी सर, यानी कि इनिशियल मेरे प्यारे भाई मिल्क दो है, वाटर तीन है, तो भाई वाटर का कितना परसेंटेज, वाटर का कंसंट्रेशन क्या है, टोटल पांच में से तीन पार्ट वाटर है, यानी कि सिक्सटी परसेंट। इनिशियली वाटर का कंसंट्रेशन कितना है, सिक्सटी परसेंट है, सिक्सटी परसेंट। आपके पास mixture कितना था, सौ लीटर mixture था, सौ लीटर। आपने दस लीटर mixture निकाला है, एक बटे दस, एक बटे दस आपने निकाला है, तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर कितना आएगा, नौ बटे दस, पॉइंट नाइन मेरे प्यारे भी मल्टीप्लाइंग फैक्टर आएगा, पॉइंट नाइन। आपने प्रोसेस को तीन बार किया है, एक बार पहले किया, दो बार और किया, तो भैया तीन बार प्रोसेस करने के बाद बर्तन में कितने वाटर बचेगा, वाटर का कंसंट्रेशन क्या होगा, मल्टीप्लाइंग फैक्टर की पावर थ्री हो जाएगा। एक बार पॉइंट नाइन, दो बार पॉइंट नाइन से गुणा, ये पॉइंट नाइन की पावर थ्री, और पॉइंट नाइन का क्यूब होता है बच्चों पॉइंट सेवन टू नाइन। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, छह निम्मा चौवन चार, ठीक है भाई, चार की शकल देख के ये यूनिट डिजिट आना चाहिए दोस्त, ए ऑप्शन। नहीं समझे, छह निम्मा चौवन चार हासिल पांच, छह दूनी बारह, पांच सत्तर सात, छह सत्ते बयालीस, एक तैतालीस, forty three point seven four percent. ये mixture में, ये फाइनल mixture में वाटर का कंसंट्रेशन है, पानी का, पानी का कंसंट्रेशन है बच्चा पार्टी। ये मिल्क का कंसंट्रेशन क्या होगा, मिल्क का, मिल्क का पूछा है, सौ परसेंट में से इसको घटा देंगे तो यही आएगा fifty six point two six percent, option number A. बहुत ही जबरदस्त सवाल था, सभी स्टूडेंट को समझ में आ गया, ये क्वेश्चन आपको करने पड़ेंगे। अगला सवाल देखिएगा, सवाल नंबर सत्रह बच्चों, जवाब दो, कौन करेगा? यस, बहुत बढ़िया सवाल है मेरे प्यारे भाई, रेलवे का क्वेश्चन है, ठीक है भाई, ओके। आपके पास एक सॉल्यूशन है जिसमें 75 लीटर पेट्रोल है, 110 लीटर डीजल है, 100 लीटर केरोसिन है। आपने इस घोल के 30% को, सॉल्यूशन के 30% को रिप्लेस किया है केरोसिन से। जो सॉल्यूशन आया उसके दो बटे सात को आपने रिप्लेस किया है डीजल से। तो आपसे पूछा है find the quantity of petrol in the mixture now. अब mixture में पेट्रोल की क्वांटिटी क्या है? बहुत बेहतरीन कंसेप्ट है, मल्टीप्लाइंग फैक्टर से ही करेंगे। आपके पास पेट्रोल था, डीजल था, केरोसिन था, आपने केरोसिन से बदल कर दी, आपने डीजल से फिर बदल कर लिया, पेट्रोल को नहीं छेड़ा। तो भाई हम फोकस किस पे करेंगे, पेट्रोल पे, और पेट्रोल के बारे में पूछा है। आपके पास पेट्रोल कितना था, 75 लीटर था इनिशियली।
आपने क्या किया, पिछहत्तर लीटर पेट्रोल था, आपने थर्टी परसेंट mixture निकाला, केरोसिन मिला दिया, आपने थर्टी परसेंट निकाला है तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर कितना आएगा, सत्तर परसेंट, सेवन बाई टेन इतना बचेगा पेट्रोल। फिर जो रिजल्टेंट आया उसके दो बटे सात को आपने डीजल से बदला, mixture का टू बाई सेवन डीजल से रिप्लेस किया है, तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर कितना आ जाएगा, फाइव बाई सेवन। आप बोलोगे जी सर, सात से सात कट गया, पांच बटे दस, ये दो आ जाएगा मेरे दोस्तों, तो साढ़े सैंतीस लीटर। तो फाइनल mixture में जो पेट्रोल का परसेंटेज क्वांटिटी होगी वो साढ़े सैंतीस लीटर होगी। ये आंसर है सी ऑप्शन। आसान है कि नहीं? आगे चलते हैं, अगला सवाल ये बताइएगा जल्दी से, सवाल नंबर 18 करो दोस्त। आज फेलेस्टिस रीडर नहीं आया भाई, हैं फेलेस्टिस भाई तुम्हारी याद आ रही है। आज कोई लबेरिया टाइप की शायरी नहीं मारी गई है। विपिन शर्मा कह रहे हैं सर जी मेरा नाम ले दो वो खुश हो जाएगी। हमने विपिन शर्मा जी का नाम लिया, विपिन शर्मा एक बहुत अच्छा बालक है और आप खुश हो सकते हैं कि आपके पास विपिन शर्मा है। अगर कोई आना कानी करे तो उनके कान के नीचे चार लप्पड़ भी मारे जा सकते हैं, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। <laughs> ये बताइएगा, एक mixture में 30% पेट्रोल है, 60% डीजल है, 10% केरोसिन है। इस मिश्रण के 30% को केरोसिन से बदल दिया, 30% को निकाला आपने केरोसिन से बदल दिया। जो रिजल्टेंट mixture आया उसके तीन बटे सातवें हिस्से को आपने किससे बदला, पेट्रोल से बदला। अब फाइनल mixture में डीजल का परसेंटेज बताओ बच्चों। आपने केरोसिन से बदल लिया, आपने पेट्रोल से बदल लिया, डीजल को तो नहीं छेड़ा ना। एक्चुअली जब भी आप कोई mixture निकाल के दूसरी चीज मिलाते हो ना तो वो डिस्टर्ब हो जाती है। आपने डीजल मिलाया ही नहीं है, केवल निकाला निकाला है, तो यहाँ डीजल में मल्टीप्लाइंग फैक्टर काम करेगा, वही पूछा है। तो mixture में कितना डीजल है इनिशियली, 60% है। आपने क्या करा बच्चे, आपने 30% निकाल लिया, तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर आएगा 70%, सेवन बाई टेन। उसके बाद फिर आपने थ्री बाई सेवन निकाल लिया, थ्री बाई सेवन निकाला तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर आएगा फोर बाई सेवन। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, कैंसिल आउट, जीरो जीरो, छह चौक चौबीस। तो फाइनल mixture में जो डीजल है वो 24% है, ये आंसर है। राहुल कुमार, आगे चलते हैं प्यारे भाई, ये करिएगा सवाल नंबर 19। कौन करेगा स्टूडेंट ये सवाल? MTS के पेपर में आया था कुलभूषण भाई का 2020। करो।
जी जवाब दीजिएगा। 19 नंबर क्वेश्चन उड़ा दीजिए। आया आया आया। MTS का सवाल भी नहीं कर पा रहे तो किस लायक हो तुम? ssc का कैसे करोगे cgl का फिर? हैं? कुलभूषण भाई, ये नाम कहीं सुना सुना लग रहा है, कौन से फिल्म में करेक्टर है कुलभूषण? कुलभूषण के पास नहीं, कुलभूषण ने जूस, सिरप प्लस पानी का काउंटर शुरू किया। देखो स्वरोजगार है, आत्मनिर्भर हैं, ये काउंटर शुरू कर रहे हैं अपना खुद का। शुरुआत में उनके पास 140 लीटर जूस था जिसमें 40 लीटर पानी है। उसने 30 लीटर जूस बेचा, चलो 30 लीटर बेच दिया। फिर उसने बराबर मात्रा में इक्वल क्वांटिटी में सिरप और पानी मिलाया। अब पानी से सिरप का जो रेशियो है वो थ्री रेशियो फोर हो गया। तो इसमें कितनी मात्रा में पानी मिलाया गया था ये पूछा है। तो कुलभूषण भाई के पास जूस है, जूस का मतलब है सिरप प्लस वाटर। उनके पास है कितना, 140 लीटर था जिसमें पानी था 40%। पानी 40% है तो सिरप 60% है। 60% और 40% का रेशियो थ्री रेशियो दो है। हुआ क्या, उन्होंने 140 में से 30 लीटर बेच दिया जूस। 140 में से 30 लीटर बेच देंगे तो 110 लीटर ही बचेगा ना जूस। अब 110 लीटर है। अब क्या करा उन्होंने, बराबर क्वांटिटी में सिरप और वाटर मिलाया। सिरप और वाटर की सेम क्वांटिटी उन्होंने ऐड की है। अब पानी से सिरप का अनुपात तीन चार हो गया। पानी से सिरप का अनुपात यानी कि पानी तीन है तो सिरप चार हो गया मेरे प्यारे भाई। तो ये पूछा गया कितना पानी मिलाएगा, बड़ा बेसिक सवाल है। सेम क्वांटिटी मिलाई गई, सिरप की वाटर की सेम क्वांटिटी मिलाई गई। देखो तीन और चार एक का गैप है, दो और तीन एक का गैप है, यहां तो बैलेंस करने की जरूरत ही नहीं है। वाटर कितना मिलाया गया, एक यूनिट। क्लियर? आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। mixture है कितना, जूस है कितना, तीन और दो पांच, टोटल पांच है। पांच की वैल्यू सवाल में 110 लीटर दे रखी है तो एक की वैल्यू आ जाएगी 22 लीटर। तो वाटर यहां पे 22 लीटर ऐड किया गया है। डी ऑप्शन इस सवाल का आंसर हो जाएगा। बताओ कितना सरल सा सवाल है। <laughs> आगे चलते हैं, अगला सवाल। सवाल नंबर है आपके सामने यहां पर बच्चों 20, ये बनाइएगा।
देखिए मैंने ना mixture alligation पहले भी कई बार प्रैक्टिस सेशन लिए यूट्यूब में, उसमें भी मैंने बहुत अच्छे अच्छे सवाल करे, तो उन सवालों को मैंने यहाँ पर इंक्लूड नहीं करा है, ठीक है ना। ये मोहब्बत का गणित है जनाब, जहां दो में से एक चला जाए तो कुछ नहीं बचता। हैं? दो में से एक चला जाए, कहां चला जाएगा? दो में से एक शादी होके चला जाएगा। <laughs> If two types of pulse costing 97 rupee per kg and 105 rupee per kg are mixed in the ratio 5 ratio 3, then what is the cost of resulting mixture? है ना, सिलेक्शन पोस्ट 10 में सवाल आया, बड़ा बेसिक सवाल है। दो प्रकार की दालों को मिलाया गया, किस रेशियो में मिलाया गया? पांच रेशियो तीन के रेशियो में मिलाया गया। भाई इसका प्राइस 97 रुपी पर केजी है, इसका है 105। 105 का मतलब हो गया 97 प्लस 8। तो रिजल्टेंट mixture का प्राइस क्या होगा? तो आप नहीं निकाल सकते भैया, अभी नाइन डेविएशन इस्तेमाल करेंगे। 97 यहां भी, 97 यहां भी, 97 तो होगा ही होगा। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, ठीक है भाई, पांच तीन के अनुपात में मिलाया गया है, ठीक है दोस्त। यहाँ एक्स्ट्रा कितना है मेरे प्यारे भाई? यहाँ तीन का आठ एक्स्ट्रा है, जो भी एक्स्ट्रा है मेरे प्यारे भाई उसे सारे में बांट देंगे। सारा का मतलब पांच और तीन आठ है, अपॉन आठ, कैंसिल आउट हो गया, संतानवे प्लस तीन सौ, तो परिणामी मिश्रण का जो प्राइस होगा वो सौ होगा। कितना सरल सवाल है, बच्चे हंस रहे हैं दांत निकाल निकाल के। ये बताओ जल्दी से कौन करेगा 21 नंबर सवाल। <laughs> 10 litre of petrol costing 105 रुपए पर litre is mixed with 15 litre of kerosene costing 25 रुपए पर litre. Find the price of mixture. मिश्रण का प्राइस बताइए क्या होगा जी। ये चार ऑप्शन है आपके सामने। सुनो बच्चे क्या करते हैं कि इसमें एग्जैक्ट कैलकुलेशन करने लगते हैं, उतना नहीं करना है आपको। प्राइस किसको बेस मान के निकाला जाता है? क्वांटिटी को। आपने क्या किया है, 10 लीटर पेट्रोल को मिक्स किया है पच्चीस, पंद्रह लीटर केरोसिन के साथ। 10 लीटर पेट्रोल को पंद्रह लीटर केरोसिन के साथ मिक्स किया, किस रेशियो में? पांच दूनी दस, पांच तिया पंद्रह, दो अनुपात तीन के रेशियो में आपने मिक्स किया पेट्रोल और केरोसिन को। अभी पेट्रोल का प्राइस कितना है? 105 रुपए पर लीटर। केरोसिन का प्राइस है मेरे दोस्तों यहाँ पे 25 रुपए पर लीटर। mixture का प्राइस पूछा है, डाटा बहुत आसान है यहां पर, कोनो दिक्कत नहीं। 105 दूनी 210, 210 प्लस 75 वेटेड एवरेज 285 हो जाएगा, और बटे पांच, दो सौ पिचासी बटे पांच कितना आएगा? पांच पच्चीस पच्चीस तीन, पांच सत्ते पैंतीस, संतावन। तो मिश्रण की जो कीमत होगी 57 रुपीस पर लीटर होगी। आगे चलेंगे जी, ये बताइएगा जल्दी से सवाल नंबर 22 करो स्टूडेंट्स।
नाउ अब इससे आगे मैं आपको छोटी सी बात बताना चाहूंगा। अब यहां से क्वेश्चन शुरू होंगे दोस्त Alligation के, ठीक। कहां मर गए Alligation? यस, देखिए डेविएशन और Alligation में फर्क क्या है, एक सेकेंड, नहीं डेविएशन को छोड़िए, पहले आप Alligation समझिएगा दोस्तों। Alligation, alligation is the reverse process of deviation. Deviation जो, Alligation जो है वो डेविएशन का जस्ट रिवर्स प्रोसेस है। Alligation का इस्तेमाल होता है बेस वैल्यू का रेशियो निकालने के लिए। बेस वैल्यू का जो भी आप चीज कैलकुलेट करते हैं, चाहे आप वो प्राइस है, चाहे वो स्पीड है, चाहे वो कंसंट्रेशन है, वो किसी ना किसी को बेस मान के निकाली जाती है। जैसे चावल का कॉस्ट प्राइस होता है रुपीस पर केजी, तो बेस क्या है केजी, तो केजी मतलब द्रव्यमान, वेट का रेशियो निकालने के लिए हम Alligation इस्तेमाल करेंगे जब बेस वैल्यू गिवन नहीं है, ठीक है भाई, and individual percentage change and overall percentage is given. जब बेस वैल्यू पता नहीं है, अलग अलग आपको चेंज दिया हुआ है, आपको ओवरऑल चेंज दिया हुआ है, तो हम उसको सॉल्व करने के लिए Alligation का इस्तेमाल करते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए आपके पास दो टाइप के चावल हैं, इसका प्राइस है पचपन रुपए पर केजी, इसका प्राइस है सतासी रुपए पर केजी। अब ये आपने एक्स किलो लिया, ये आपने वाई किलो लिया, mixture जब दोनों को मिक्स कर दोगे mixture बन जाए x plus Y kilo. Mixture को किस रेशियो में मिलाया जाए कि भैया mixture का जो प्राइस है सिक्सटी नाइन रुपी पर केजी बने, किस रेशियो में मिलाया जाए ना, तो आपको किस रेशियो में, रेशियो मतलब केजी, बेस वैल्यू पूछी है, तो उसके लिए Alligation इस्तेमाल करेंगे या डेविएशन नहीं लगेगा। Alligation क्या होता है, घटाओ दोस्तों, सतासी में से सिक्सटी नाइन आप घटाएंगे मेरे दोस्तों अठारह आएगा। पचपन, ये बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू घटाने, सिक्सटी नाइन में से पंद्रह घटाएंगे, ये पचपन घटाएंगे चौदह आएगा, तो अट्ठारह रेशियो चौदह यानी कि नौ अनुपात सात के रेशियो में मिक्स करना होगा। यह है Alligation का कंसेप्ट। अब मेरे प्यारे भाई ये कहां कहां इस्तेमाल होगा, जैसे एक एग्जांपल फिर से लेते हैं, क्लास है, क्लास में बॉयज हैं और गर्ल्स हैं, क्लास में बॉयज हैं गर्ल्स हैं, बॉयज का एवरेज वेट है चौहत्तर केजी, मुझे नहीं पता गर्ल्स का एवरेज वेट क्या है। पूरी क्लास का एवरेज वेट है 59 केजी, पूरी क्लास का एवरेज वेट 59 केजी है। बॉयज और गर्ल्स तीन अनुपात पांच के रेशियो में है, तो आप बताओ गर्ल्स का एवरेज वेट कितना होगा, गर्ल्स का जवाब दीजिएगा दोस्त। तो अब Alligation का जो है फंडा ये निकालने के लिए भी, जो वैल्यू अगर आपकी ये पता नहीं है इसको निकालने के लिए भी कर सकते हैं अगर आपको मीन वैल्यू दी हुई है। देखो चौहत्तर और माइनस उनसठ कितना आएगा मेरे प्यारे भाई, चौहत्तर और उनसठ का डिफरेंस आएगा यहाँ पे पंद्रह, तो पांच की वैल्यू मेरे दोस्तों पंद्रह है, तीन गुना, तो तीन की वैल्यू भी तीन गुना होगी नौ। भाई ध्यान सुनेगा, ये मीन वैल्यू हमेशा इन दोनों के बीच में होती है, उनसठ से ज्यादा है चौहत्तर, ये उनसठ से ज्यादा है बच्चों चौहत्तर, तो उनसठ से कम होगा। कितना कम होगा मेरे प्यारे भी, नौ कम होगा, उनसठ माइनस नौ पचास, तो फिफ्टी आए।
तो गर्ल्स का जो एवरेज वेट आएगा वो 50 होगा। अभी भी कुछ बच्चे अड़सठ बता रहे, अड़सठ नहीं आएगा, 50 आएगा, है ना। एक वैल्यू अगर मीन वैल्यू से ज्यादा तो दूसरी मीन वैल्यू से कम होगी। 68 नहीं होगा भाई, 50 होगा। कैसे आदमी हो, हद है यार, है बिल्कुल बेकार। Alligation का इस्तेमाल आप मीन वैल्यू निकालने के लिए भी कर सकते हो। जैसे दूसरा एग्जांपल, एक क्लास में बॉयज है जिनका एवरेज वेट बयासी केजी है, गर्ल्स है जिनका एवरेज वेट उनचास केजी है। बॉयज और गर्ल्स की संख्या का रेशियो सात चार है। एवरेज वेट किसको बेस मान के निकाला जाता है? एवरेज वेट निकाला जाता है total weight upon number of student, number of student की संख्या को बेस मान के। तो आपको बेस रेशियो दिया है, नंबर ऑफ स्टूडेंट की संख्या का रेशियो सात चार। तो आपसे पूछा बताओ पूरी क्लास का एवरेज वेट क्या होगा, तो फंडा क्या है, बयासी और उनचास के बीच में कितना गैप है? तो आप कहोगे मेरे दोस्त यहां से तैंतीस केजी का गैप है, बयासी और उनचास के बीच में तैंतीस केजी गैप है। इस तैंतीस को सात अनुपात चार के रेशियो बांटे, सात अनुपात चार के रेशियो में, तो टोटल क्या हो गया जी, सात चार ग्यारह, टोटल हो गया ग्यारह। ग्यारह की वैल्यू तैंतीस केजी है, तीन गुना, तो सात की वैल्यू भी तीन गुना आएगी इक्कीस केजी, सात की वैल्यू इक्कीस तीन गुना, चार की वैल्यू भी तीन गुना आएगी बारह केजी। आप बोलोगे जी सर ये हो गया, तो एग्जैक्ट एब्सोल्यूट डिफरेंस आ गया। ये जो वैल्यू है बयासी और उनचास के बीच में कहीं होगी, रही होगी, ये 82 से कम होनी चाहिए। कितनी कम होनी चाहिए? बारह। तो 82 माइनस बारह यानी कि 70। तो पूरी क्लास का जो एवरेज वेट होगा वो 70 होगा। गर्ल्स आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, ये उनचास से ज्यादा होगी, कितनी ज्यादा होगी? इक्कीस। उनचास प्लस इक्कीस अभी भी कितना आएगा मेरे दोस्तों? सत्तर। तो पूरी क्लास का जो एवरेज वेट होगा वो सत्तर केजी होगा। फंडा ये है कि इन दोनों का जो डिफरेंस है मेरे प्यारे भाई, उसको हम सात रेशियो चार में ब्रेक करेंगे। ठीक, आप बोलोगे जी कोई तकलीफ नहीं, ये कंसेप्ट आपको समझ में आए हैं। मैं यहां से जो है सवाल सारे हटा देता हूं। अब अब इस पे बेस्ड मुझे तुम सवाल करके बताइएगा। कितने सवाल हो चुके हैं भाई यहां तक? अब सवाल नंबर बाईस बनाओ जल्दी से। रुपी इकतालीस पर केजी वाली दर चीनी को पचपन रुपए पर केजी वाली चीनी के साथ किस अनुपात में मिलाया जाए जिससे कि मिश्रण का प्राइस उनचास रुपए पर केजी हो जाए। तो ध्यान से सुनेगा, आप इकतालीस पर केजी वाली चीनी को पचपन रुपए पर केजी वाली चीनी के साथ मिला रहे हैं, मिश्रण का प्राइस हो जाना चाहिए उनचास रुपये पर केजी। तो किस रेशियो मिलाना जाए पड़ेगा मेरे प्यारे भी? छह, और ये कितना आ जाएगा यहां से आठ, छह रेशियो आठ, कितना आ गया? थ्री रेशियो चार। तो तीन अनुपात चार के रेशियो में मिलाना होगा। डी ऑप्शन इस सवाल का आंसर है। सबसे सरल सवाल Alligation से बनते हैं। आगे का क्वेश्चन देखेगा मेरे दोस्तों यहां से तेईस नंबर, ये बताओ जल्दी से।
सवाल है in what ratio must 45% milk to be mixed with 25% grape juice so as to get a mixture of 40% grape juice. ये मिल्क नहीं आएगा दोस्त, यहाँ पे ग्रेप जूस कर लीजिएगा। सवाल है आपके पास 45% ग्रेप जूस का एक मिश्रण है, उसको 25% ग्रेप जूस के मिश्रण के साथ किस रेशियो में मिलाया जाना चाहिए जिससे कि एक ऐसा मिक्सचर तैयार हो जिसमें ग्रेप जूस का जो कंसंट्रेशन हो वो 40% हो। तो आपके पास मेरे दोस्तों 45% यहाँ पे ध्यान से सुनेगा mixture है, 45% ग्रेप जूस का कंसंट्रेशन है, इसको मिक्स करना है 25% वाले ग्रेप जूस के साथ, और mixture का कंसंट्रेशन कितना बनना चाहिए, 40% बनना चाहिए। तो मैं Alligation लगा रहा हूं ग्रेप जूस के कंसंट्रेशन पे। कंसंट्रेशन किसको बेस मान के निकाला जा निकाला जाता है, टोटल क्वांटिटी को। तो रेशियो टोटल क्वांटिटी का आएगा, कितना आएगा दोस्तों 15, ये कितना आएगा बच्चों 5, 15 रेशियो 5 का मतलब 3 रेशियो 1, तो 3:1 के रेशियो में मिलाना चाहिए। डी ऑप्शन सवाल का आंसर है। इसमें भी बच्चे कर, गलती कर दे रहे हैं भाई, पता नहीं क्या करोगे तुम लोग जीवन में। Alligation से ज्यादा आसान सवाल तो कोई बनता ही नहीं, और ये सारे प्रीवियस सवाल हैं, मैं नहीं बना रहा अपनी मर्जी से। बताओ जल्दी से 24 नंबर क्वेश्चन करो। How much, ये चिकोरी क्या बोल रहा है भाई, how much chicory, ये कचौरी होना चाहिए। How much kachori at रुपया 5 पर KG should be added to 10 KG of coffee at 12 rupee per KG so that mixture be, uh, mixture will be worth rupees 7.5 per KG। तो प्राइस पे Alligation लगाइए, प्राइस होता है रुपीस पर केजी। Alligation लगाने से हमेशा बेस वैल्यू का रेशियो आता है, केजी मतलब क्वांटिटी का रेशियो आएगा। आप मिला रहे हैं यहाँ पे 12 रुपए पर केजी वाली कचौरी को 5 रुपए पर केजी वाली के साथ, जिससे कि mixture का प्राइस बने 7.5 रुपए पर केजी। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। तो किस रेशियो में मिलाना होगा, तो आप कहोगे सर ये आएगा यहां से 2.5 और ये आएगा यहां से कितना 4.5। तो रेशियो कितना होगा दोस्त, ये रेशियो आएगा यहां से अभी फाइव रेशियो नाइन, पांच रेशियो नौ। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, कोई तकलीफ नहीं है। तो आपने इस पे बोला है 10 किलो कॉफी लेनी है, ठीक है ना, 10 किलो कॉफी। तो यहाँ पे कॉफी की जो क्वांटिटी है वो 10 किलो दे रखी है, इसकी वैल्यू पूछे तो 18 किलो हो जाएगी, 9 की वैल्यू 18 किलो। ये सवाल का आंसर है ए ऑप्शन। ये चिकौरी पिकौरी नहीं, कुछ नहीं है, सब कॉफी है ही। ठीक है भाई, सभी बच्चे समझ पा रहे हैं, बिल्कुल बेसिक सी बातें हैं। आगे चलेंगे अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर होगा आपके सामने बच्चों 25, जवाब दीजिएगा।
हाँ जी बनाओ। 16 kilogram of 20 rupee per kg wheat is mixed with 8 kilogram of another type of wheat to get a mixture that cost 25 रुपए पर KG. Find the price of the costlier wheat. Costlier wheat की आपसे कीमत पूछी। अब देखिएगा यहां भी प्राइस पे Alligation लगाएंगे। आपने मिक्स किया है, आपने 20 रुपए पर केजी के गेहूं को मिक्स किया है मेरे प्यारे भाई किसी दूसरे टाइप के गेहूं के साथ, और एक ऐसा मिश्रण आपको बनाना है जिसकी कीमत हो 25 रुपए पर केजी। मिश्रण की कीमत कितनी होनी चाहिए? 25 रुपए पर केजी। तो आप मुझे बताओ आपने दोनों को किस अनुपात में मिक्स किया है? पहला आपने 16 किलो गेहूं लिया है, दूसरा 8 किलो गेहूं लिया है, तो 16 8 आपने दो अनुपात एक के रेशियो में मिक्स किया है। आप बोलोगे जी सर, पहला आपने 16 किलो लिया, दूसरा आपने एक किलो, आठ, आठ किलो लिया, तो दो अनुपात एक के रेशियो मिक्स किया है। महंगे गेहूं की कीमत तो दे बताओ मेरे दोस्तों ये कितना डिफरेंस है? 5, एक की वैल्यू कितनी है 5, तो दो की वैल्यू कितनी है 10। तो भाई ये 25 से कम है, 25 से ज्यादा होगा, कितना ज्यादा होगा 10, तो 25 और 10 35, तो 35 रुपीज पर केजी जो है महंगे गेहूं की कीमत आ जाएगी। डी ऑप्शन। समझ पा रहे हैं सभी लोग? मुझे लगता है यहां तक किसी भी बच्चे को कोई डाउट नहीं है। आगे चलेंगे, सवाल नंबर आपके सामने आएगा यहां पर 26 नंबर। ये बताओ जल्दी से, करो जल्दी। A mixture of acid and water contains 20% acid. आपके पास एसिड वाटर का एक mixture है जिसमें 20% एसिड है। जब इसमें 10 लीटर पानी मिलाया जाता है तो एसिड हो जाता है 15%। आपसे पूछा है mixture की ओरिजिनल क्वांटिटी क्या है, तो आप Alligation लगा लो बच्चों एसिड पे। आपके पास कितना एसिड था? पहले आपके पास एक एसिड था जिसमें 20, आपके पास एक mixture था जिसमें 20% एसिड था, आपने इसमें 10 लीटर पानी मिलाया, तो आपने इस 10 लीटर पानी मिलाया, पानी भी जो है एक टाइप का mixture है जिसमें 100% पानी है, एसिड उसमें 0% है, 0% एसिड है। और फाइनल mixture में कितना एसिड हो गया जी? 15%। आपके पास एक mixture था जिसमें 20% एसिड था, आपने 10 लीटर पानी मिलाया तो आपने एसिड कितना मिलाया है? 0%। फाइनल mixture में कितना एसिड हो गया? 15%। तो किस रेशियो मेरे दोस्तों आपने मिलाया है? 15 रेशियो ये 5, यानी कि 15 रेशियो 5, 3 अनुपात 1। आपने ऐड कितना किया? एक, एक की वैल्यू सवाल में 10 लीटर दे रखी है, आपने 10 लीटर ऐड किया है, तो घोल की इनिशियल मात्रा कितनी थी? 3, 3 की वैल्यू आएगी 30 लीटर, 30 लीटर घोल की प्रारंभिक मात्रा थी।
ठीक, 2020 के मेंस का सवाल है, इतना सा लल्लू टाइप का क्वेश्चन भी आगे चलेंगे, लेकिन ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है। एक और क्वेश्चन लेंगे, सवाल नंबर है आपके सामने 27, ये बताओ जल्दी से, बनाओ, कौन करेगा? लवकुश राजपूत आगे आज तो कई दिनों के बाद। सर मैं औरंगाबाद से हूं, मेरी गर्लफ्रेंड राणापुर से, मुझे अब शादी करने को रास्ता बताओ। बेटा शादी तो तुम्हें करनी है ना, उन, उनकी भी पूछो मर्जी, क्या वो करने के लिए तैयार हैं? वही मना कर दें तो। दो प्रकार के दूध हैं, एक प्रकार के दूध की कीमत है 70, सेकंड टाइप के दूध का प्राइस है 50, दोनों दूध को मिलाया जाता है। नए mixture का मूल्य बना है 55। तो इस नए मिश्रण में दो प्रकार के दूध का रेशियो ज्ञात करिए। बिल्कुल बेसिक सवाल Alligation का, दो टाइप के दूध हैं, ये सब लेटेस्ट सवाल है Alligation के जो अभी आए हैं, इतने इजी। पहले का प्राइस 70 है, दूसरे का 50 है, किस रेशियो में मिलाया जाए कि mixture का प्राइस बन जाए 55 रुपए पर लीटर। पर लीटर मतलब वॉल्यूम, तो यहां पे सीधा सीधा क्वांटिटी का रेशियो नहीं आ जाएगा। कितना आएगा मेरे दोस्तों, 5 रेशियो, ये कितना आ जाएगा आपका 15, 5 रेशियो 15 यानी कि 1:3 हो जाएगा। डी ऑप्शन सवाल का आंसर है। हाँ जी, अगला सवाल देखिएगा, सवाल नंबर आपके सामने आएगा यहां पे 28 नंबर जी, ये बताओ जल्दी से कौन करेगा। 80% and 90% pure acid solution are mixed to obtain 20 liter of 87% pure acid solution. Find the quantity of 80% pure acid solution taken to form the mixture. बहुत अच्छा सवाल है। आपने दो टाइप के mixture को मिक्स किया है ना, एसिड सॉल्यूशन है, पहले में कितना एसिड है 80%, दूसरे में कितना एसिड है 90%। आपने इस तरीके से मिक्स किया है कि जो mixture है, mixture एक फाइनल जो mixture बना वो 20 लीटर बना, 20 लीटर, और जिसमें एसिड का कंसंट्रेशन है 87% एसिड का कंसंट्रेशन है। तो यानी कि दोनों mixture को आपने किस रेशियो में मिक्स किया होगा, यह आएगा दोस्तों 3 और ये आएगा मेरे प्यारे भाई यहां से 7, 3 रेशियो 7 के रेशियो में मिक्स किया होगा आपने, ठीक है जी। तो 80% के वाले की मात्रा पूछिए, 80% वाले की मात्रा पूछिए जी 3, टोटल कितना हो गया 3 और ये 7 10, टोटल तो मेरे प्यारे भाई 10 हो गया। 10 की वैल्यू सवाल में 20 लीटर दी है, टोटल mixture अगर इसका 3 लोगे इसका 7 लोगे 10 बनेगा ना, बना कितना है 20, दुगना, तो 3 की वैल्यू भी दुगना होगी, 6 लीटर इस सवाल का आंसर है, सी ऑप्शन करेक्ट है। ठीक, अगला सवाल देखेगा, सवाल है आपके सामने यहां पर 29 नंबर स्टूडेंट्स, इसका जवाब दो, कौन करेगा, और जवाब देके ही मानिएगा इस सवाल का।
बताइए जल्दी से। <laughs> सही है लवकुश राजपूत ही बताएगा। 700 ग्राम केन शुगर सॉल्यूशन में 60% शुगर है, कितनी शुगर इसमें ऐड की जाए जिससे कि 75% सॉल्यूशन हो जाए, 75% चीनी का कंसंट्रेशन हो जाए। देखिए बहुत अच्छा सवाल है, टेक्निकल सवाल है मेरे प्यारे भाई। शुगर के कंसंट्रेशन पे Alligation लगाइए। आपके पास एक चीनी का सॉल्यूशन है, कितना है? 700 ग्राम, उसमें चीनी की मात्रा कितनी है? 60%, चीनी का कंसंट्रेशन 60 है। कितनी शुगर इसमें ऐड की जाए? तो जो आप ऐड कर रहे हो, you are adding 100% sugar, 100% sugar आप ऐड कर रहे हो। जो चीज आप ऐड कर रहे हो वो भी एक mixture है, उसमें चीनी कितनी है? टोटल चीनी ऐड करो, 100% चीनी है। और फाइनल चीनी का कंसंट्रेशन कितना होना चाहिए? 75%। तो किस रेशियो मिलाना होगा बच्चों? ये आ जाएगा आपका 25, ये आ जाएगा 15। 25 रेशियो 15 का मतलब पांच अनुपात तीन, पांच पच्चे पच्चीस, पांच तीन पंद्रह, इस रेशियो में आपको मिलाना पड़ेगा। ठीक है भाई। चीनी कितनी थी आपका? चीनी का सॉल्यूशन था 700 ग्राम, 5 की वैल्यू 700 ग्राम है, 140 गुना, तो 3 की वैल्यू भी 140 गुना होगा, 420, 420 है भाई, यानी कि आपको 420 ग्राम चीनी यहां पर ऐड करनी होगी। डी ऑप्शन आंसर है। क्लियर है? आप बोलोगे जी कोई दिक्कत नहीं है। सवाल नंबर करेंगे आपके सामने यहां पर 30। जी स्टूडेंट्स, हाँ ये बताइएगा भाई लोग इस क्वेश्चन का क्या आंसर है, कौन करेगा इस सवाल को? बहुत अच्छा सवाल है। A vessel has 45 litre of solution of alcohol and water. एक बर्तन में शराब और पानी का 45 लीटर घोल है, जिसमें अल्कोहल कितना है? 60%। अब कितना लीटर सॉल्यूशन निकालकर, सवाल में बोला कितना लीटर सॉल्यूशन निकालकर सेम क्वांटिटी वाटर से रिप्लेस कर दिया जाना चाहिए, सेम क्वांटिटी वाटर से रिप्लेस कर दें जिससे कि परिणामी mixture में अल्कोहल हो जाए बच्चों 35%। कितना mixture निकालकर यहां पे हम रिप्लेस कर दे पानी से, जिससे कि रिजल्टेड mixture में 35% अल्कोहल हो जाए। करो देखिए आप इस सवाल को मल्टीप्लाइंग फैक्टर से तो कर ही सकते हो, mixture से, मैं आपको Alligation से भी बताता हूं। जैसे एक बर्तन में शराब और पानी का कितना घोल है, 45 लीटर घोल है, उसमें अल्कोहल कितना है, 60%। आपने mixture इसमें से निकाला, तो mixture जब आप निकाल लोगे तो निकालने के बाद भी जो बचेगा उसमें 60% अल्कोहल ही रहेगा। फिर मेरे दोस्तों आपने इसमें ऐड कर दिया वाटर, आपने इसमें वाटर ऐड कर दिया अभी, तो आप अल्कोहल 60% है, वाटर ऐड किया है मेरे प्यारे भी, तो अल्कोहल तो 0% ऐड किया है ना। फाइनल mixture में कितना अल्कोहल हो गया, 35%। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। तो लॉजिकली सोचा करो मेरे प्यारे भाई, 45 लीटर आपके पास एसिड वाटर का सॉल्यूशन था, इसमें अल्कोहल था 60%, आपने उसमें से कुछ mixture निकाला, निकालने के बाद भी मेरे दोस्तों 60% ही बचेगा अल्कोहल। फिर आपने पानी मिलाया, पानी मिलाया तो अल्कोहल कितना मिलाया, 0%। फाइनल mixture में कितना अल्कोहल हो गया, 35। तो किस रेशियो मेरे पैर भी हो जाएगा 35 और ये हो जाएगा 25। 35 रेशियो 25 का मतलब पांच सत्ते पैंतीस, पांच पच्चीस पच्चीस, सात रेशियो फाइव आ गया। आप बोलोगे जी सर सात रेशियो फाइव आ गया, कोई तकलीफ नहीं है। तो आप मुझे बताओ यहां पे आपने रिप्लेस किया है तो टोटल कितना होगा बच्चों, टोटल होगा सात और पांच बारह, लेफ्ट प्लस एड, टोटल होगा बच्चों बारह। सवाल में बारह की वैल्यू 45 लीटर है, तो पूछा है कितना पानी निकालना चाहिए, तो आपने सॉरी कितना mixture निकाल के पानी से रिप्लेस किया करना पड़ेगा, यानी कि आपसे पांच की वैल्यू पूछी है मेरे दोस्तों, फाइव की। बारह की वैल्यू 45 लीटर है तो एक की वैल्यू आएगी पैंतालीस बटे बारह, यानी कि मेरे दोस्तों पंद्रह बटे चार। आपसे पांच की वैल्यू यहां पर पूछी गई है, तो पिछहत्तर बटे चार लीटर इस सवाल का आंसर है। पिछहत्तर बटे चार का मतलब अठारह चौक बहत्तर, eighteen point seven five. C option इस क्वेश्चन का आंसर है, है ना। ये आप मल्टीप्लाइंग फैक्टर से, mixture के कंसेप्ट से भी कर सकते हो, but this is the method of alligation. Alligation से भी ये सवाल होगा। अगला सवाल लेंगे बच्चों, सवाल नंबर है आपके सामने यहां पर 31। ये बताइएगा स्टूडेंट्स, करिए, ठीक है भाई। This is one of the most important alligation में सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले सवालों में से ये एक है, सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले सवालों में से। ए और बी एसिड और पानी के दो सॉल्यूशन है, ए और बी एसिड वाटर के सॉल्यूशन है। वाटर और एसिड का जो रेशियो है ए और बी में, देखो यहां पे जो दिया है ना, ये वाटर एसिड का रेशियो दिया है ए और बी में, वाटर एसिड का रेशियो चार पांच और एक दो है।
यदि ए का एक्स लीटर को मिक्स करते हैं बी के वाई लीटर के साथ, तो वाटर और एसिड का जो रेशियो mixture में आठ रेशियो तेरह हो जाता है। वाटर एसिड का जो रेशियो आठ रेशियो तेरह हो जाता है, तो एक्स रेशियो वाई क्या है? अब देखो बहुत अच्छा सवाल है। आपके पास ना दो सॉल्यूशन है एसिड वाटर के, वाटर एसिड का रेशियो दोनों में दे रखा है। हमने क्या करा, ए का एक्स लीटर मिक्स किया, बी का वाई लीटर मिक्स किया और फाइनल जो mixture बना उसमें वाटर एसिड का जो रेशियो आठ तेरह है। तो आप किसी पे भी Alligation लगा लो, चाहे वाटर पे लगा लो चाहे एसिड पे लगा लो, इच्छा आपकी है, मैं वाटर पे लगा लेता हूं दोस्तों। Alligation मतलब वाटर के कंसेंट्रेशन, वाटर का कंसेंट्रेशन क्या होता है, आउट ऑफ टोटल कितना वाटर है। बताओ यहाँ कितना वाटर है, तो आप कहोगे सर चार बटे नौ, फोर बाई नाइन वाटर है ए में। क्लियर? आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। अब बी में कितना वाटर है, तो आप कहोगे sir one by three, one by three water है। फाइनल mixture में कितना वाटर है, तो आप कहोगे सर आठ बटे इक्कीस, तेरह आठ टोटल इक्कीस हो गया, इक्कीस में से कितना वाटर है आठ, ये आ गया। आप बोलोगे जी सर। तो बेस जो है वो टोटल क्वांटिटी है, टोटल क्वांटिटी का ही रेशियो आएगा। या इजी कैलकुलेशन के लिए आप ये जो नौ है, ये तीन है और ये जो इक्कीस है, इनका एलसीएम है भाई सिक्सटी थ्री से मल्टीप्लाई कर दो आप, सिक्सटी थ्री से, तो नौ सत्ते तिरसठ, चार सत्ते अट्ठाईस और इक्कीस तिया तिरसठ, इक्कीस तिया तिरसठ, तीन अट्ठे चौबीस ही हो गया इजी आपका कैलकुलेशन। तो चौबीस माइनस इक्कीस तीन और अट्ठाईस माइनस चौबीस चार, यानी कि मेरे प्यारे स्टूडेंट्स आपको ए और बी को तीन चार के रेशियो में लाना होगा, तो एक्स वाई का जो रेशियो वो थ्री रेशियो फोर है। ठीक है भाई, क्या इसमें कोई तकलीफ है? सेम आप यहां पे एसिड पे Alligation लगा के भी कर सकते हैं, दोनों से सेम ही आंसर आएगा। ठीक है, आगे चलेंगे अगला सवाल। सवाल नंबर है स्टूडेंट्स आपके सामने यहां पर आ, ये इकतीस क्वेश्चन था, अपन लोग लेंगे बत्तीस नंबर सवाल। बच्चों जवाब दो, कौन करेगा जी? बनाइए, उड़ा दो उड़ा दो उड़ा दो। ठीक है भाई, बीस सवाल और हैं, खेचे रहो खेचे रहो। The strength of, देखो सवाल की लैंग्वेज बड़ी है लेकिन सवाल आसान है, कैसे देखिएगा। The strength of an indigo solution in percentage is equal to the amount of indigo in grams per hundred cc of water. पहली लाइन तो सत्य वचन आपको बता रहा है कंसंट्रेशन की परिभाषा। Two 800 cc bottles are filled with indigo solution of strength 33% and 17% respectively. ठीक है भाई, दो आपने बोतल भरी है मेरे प्यारे भाई 800 सीसी की नील के घोल से ना, दो 800 सीसी की बोतलें तैतीस सौ सत्रह परसेंट कंसंट्रेशन के नील के घोल से भरी हुई है। पहली बोतल से घोल का एक हिस्सा फेंक दिया जाता है और दूसरी बोतल से घोल के बराबर मात्रा में बदल दिया जाता है। यदि पहली बोतल में नील के घोल की मात्रा भी इक्कीस परसेंट हो गई तो दूसरी बोतल में बचे घोल का आयतन क्या है, दूसरी बोतल में कितना घोल बचा है, ये आपसे पूछा गया है। दूसरी बोतल में बचे घोल का आयतन। आपके पास ना दो नील की बोतल है, पहले में कितना है नील का कंसंट्रेशन तैतीस परसेंट, ठीक है ना, तैतीस परसेंट। आपने क्या किया, इसका कुछ mixture आपने निकाला, उसको फेंका। पहली बोतल में कितना नील का घोल है तैतीस परसेंट, आपने कुछ हिस्सा खाली किया और सेकंड वाली बोतल से आपने रिप्लेस कर दिया। सेकंड वाली बोतल में कितना है मेरे प्यारे भाई नील का घोल सत्रह परसेंट है, यहां पे आपने रिप्लेस किया है मेरे प्यारे भाई, रिप्लेस। और फाइनल जो mixture बना है मेरे प्यारे भाई उसमें कितनी मात, उसमें कितना कंसंट्रेशन हो गया नील के घोल का इक्कीस परसेंट। यही हो गया। आप बोलोगे जी सर, तो Alligation लगाएंगे मेरे प्यारे भाई तो आप कहोगे सर इक्कीस माइनस सत्रह चार और तैतीस माइनस इक्कीस कितना आ जाएगा मेरे दोस्तों यहां पर आपका आठ, ठीक है जी, नहीं सॉरी बारह है ना, इसमें से घटाना ना, तो चार रेशियो बारह आ गया मेरे प्यारे भाई। कितना आ गया स्टूडेंट्स यहाँ पे एक अनुपात तीन, एक अनुपात तीन। आप बोलोगे जी सर, यानी कि मेरे स्टूडेंट्स ये आपका ये लेफ्ट है ना, निकाल हमने कुछ हिस्सा निकाला था, फिर बचे में तैतीस परसेंट है, फिर इससे रिप्लेस किया, फाइनल में ये हो गया। टोटल कितना हुआ बच्चों, टोटल होगा एक प्लस तीन चार, टोटल तो चार होगा। चार की वैल्यू सवाल में 800 सीसी दे रखी है, तो तीन की वैल्यू कितनी है बच्चों, तीन की वैल्यू है 600 सीसी, है ना। सीसी का मतलब क्यूबिक सेंटीमीटर वॉल्यूम है, यानी कि जो आपने रिप्लेस किया वो 600 सीसी से किया है। अगर 800 था तो आपने सेकंड बोतल के 600 से रिप्लेस किया है, तो सेकंड बोतल में बचेगा कितना, 800 में से 600 घटा दीजिए, 200 सीसी बचेगा। ये आंसर है। यही आ रहा सभी का। बहुत ही बेसिक सा सवाल था, जस्ट आपको Alligation लगाना है। लैंग्वेज बड़ी हो सकती है, सवाल आसान होते हैं Alligation के। ये करिएगा। सवाल नंबर आपके सामने 33, बनाओ बच्चों जी। ये क्वेश्चन देखिएगा, ये सवाल है, सवाल आया सीडीएस 2021 के पेपर में। एक एग्जाम में एक क्लास के अंकों का औसत पी है, एक क्लास के जो है जो एवरेज मार्क्स है बॉयज और गर्ल्स के वो पी हैं। क्लास में बॉयज और गर्ल्स की संख्या का रेशियो थ्री रेशियो एक है। बॉयज के एवरेज मार्क्स पी प्लस वन है, तो आपसे पूछा गर्ल्स के क्या होंगे। भाई ये है बॉयज, ये है गर्ल्स। बॉयज के एवरेज मार्क्स पी प्लस वन है, हमें नहीं पता गर्ल्स के कितने हैं, जबकि पूरी क्लास के एवरेज मार्क्स पी हैं, पूरी क्लास के।
बॉयज और गर्ल्स की संख्या का रेशियो जो वो तीन अनुपात एक है, बॉयज गर्ल्स की संख्या का रेशियो तीन अनुपात एक है। तो आपसे पूछा है लड़कियों के औसत अंक बताओ। तो दोस्त यहां पे तो एक ही का गैप दिखाई दे रहा है ना, एक का गैप, तो तीन का गैप होना चाहिए। अगर इससे एक ज्यादा है तो ये तीन कम होगा, तो गर्ल्स के मार्क्स कितने होंगे, पी माइनस थ्री, ये आंसर है, सी ऑप्शन। इससे बेसिक तो कुछ होता ही नहीं है भाई, ये मीन वैल्यू होगी, इन दोनों के बीच में रही होगी, अगर ये ज्यादा है तो ये कम होगा, तीन, पी माइनस तीन। आगे बढ़ाएंगे, सवाल नंबर स्टूडेंट्स आपके सामने यहां पर थर्टी फोर नंबर, जवाब दीजिएगा, करो। अच्छा प्रदुमन सिंह ये बताइएगा, एक chemist mixes two liquid one and two, एक केमिस्ट जो है दो टाइप के लिक्विड को मिलाता है वन एंड टू को। One litre of liquid one weights one KG, liquid one के एक लीटर का जो वेट है एक किलोग्राम है, okay, and one litre of liquid two weights 800 gram, और जो सेकंड लिक्विड है उसके एक लीटर का वेट 800 ग्राम है। Half litre of mixture weight 480 gram, जो mixture बना उसके आधे लीटर का वजन 480 ग्राम है। तो आपसे पूछा है कि लिक्विड वन का परसेंटेज कितना होगा mixture में in terms of volume, volume के संदर्भ में आपको बताना है। तो मेरे प्यारे भाई देखिएगा, आपने दो लिक्विड को मिलाया वन और टू। पहले लिक्विड के मेरे दोस्तों एक लीटर का वजन है एक किलो, एक किलो का मतलब हजार ग्राम, ये हजार ग्राम पर लीटर वजन है, कंसंट्रेशन हो गया। दूसरे के एक लीटर का वजन है 800 ग्राम, 800 ग्राम पर लीटर। और आपने दोनों को इस प्रकार से मिलाया कि जो mixture बना है उसके आधे लीटर का वजन 480, आधे का, अगर आधे लीटर का वजन 480 है तो एक लीटर का कितना होगा 960, एक लीटर का होगा 960 ग्राम। अब जब आप मिलाओगे तो मेरे दोस्तों Alligation लगेगा, Alligation लगाने पर रेशियो आएगा लीटर, लीटर मतलब वॉल्यूम, वॉल्यूम का रेशियो आ जाएगा कि आपने दोनों लिक्विड, लिक्विड वन और लिक्विड टू को किस रेशियो में मिलाया है। तो बच्चों ये कितना आ जाएगा 160 और ये कितना आ जाएगा यहां से 40, 160 रेशियो 40 मतलब ये आ गया चार अनुपात एक, चार अनुपात एक, यानी कि लिक्विड वन और लिक्विड टू का वॉल्यूम वाइज जो ब्रेकअप है वो चार रेशियो एक है। तो लिक्विड वन का शेयर कितना, लिक्विड वन का परसेंटेज है चार आउट ऑफ टोटल पांच, यानी कि फाइनल mixture में चार बटे पांच, अस्सी परसेंट लिक्विड वन है। डी ऑप्शन करेक्ट है। बताओ सभी बच्चे समझ पा रहे हैं? आप बोलोगे जी बिल्कुल समझ पा रहे हैं। अगला क्वेश्चन हम लेंगे 35, इसका जवाब दीजिएगा, करो।
हाँ जी बताइएगा। एक बीकर में दो mixture है मेरे प्यारे भी, एक्स और वाई पांच तीन के रेशियो में। जब mixture का छह लीटर निकालते हैं और उसको वाई से रिप्लेस करते हैं तो एक्स वाई का रेशियो पांच सात हो जाता है। ओके, तो आपसे पूछा how many litres of liquid X was contained in the beaker initially. Beaker में इनिशियल में कितने लीटर एक्स था, इनिशियली कितने लीटर एक्स था। छह लीटर mixture आप निकाल रहे हैं, वाई से रिप्लेस कर रहे हैं। देखो Alligation से भी ये सवाल हो जाएगा, बट बेस्ट यहां पे मल्टीप्लाइंग फैक्टर, Alligation पे मत जाइएगा दोस्त। आपके पास एक बीकर है जिसमें एक्स वाई का रेशियो कितना है, पांच रेशियो तीन। आपने क्या किया, छह लीटर mixture निकाला और आपने इसकी जगह क्या मिला दिया, वाई मिला दिया। तो आप फोकस किस पे करेंगे, एक्स पे फोकस करो, एक्स पे। भाई इनिशियली एक्स कितना है, तो आप कहोगे सर इनिशियली अगर टोटल आठ है, पांच और तीन आठ, तो उसमें से फाइव एक्स है। एक्स का शेयर कितना, फाइव। सपोज आपने mixture का छह लीटर निकाला और वाई से प्लेस कर दिया, मल्टीप्लाइंग फैक्टर है के। फाइनल में एक्स वाई का रेशियो पांच सात हो गया, यानी कि टोटल अगर बारह है तो उसमें से एक्स कितना हो गया जी, पांच। तो क्या आ गया मेरे दोस्तों, मल्टीप्लाइंग फैक्टर आ गया जी आठ बटे बारह, दो अनुपात तीन। मल्टीप्लाइंग फैक्टर अगर दो बटे तीन आया है तो आपने रिप्लेस कितना किया है, एक बटे तीन रिप्लेस किया है। टोटल अगर तीन है तो आपने एक रिप्लेस किया है, एक की वैल्यू है छह लीटर, तीन की वैल्यू अठारह लीटर, यानी कि इनिशियल टोटल mixture या फाइनल टोटल mixture आपका अठारह है। आपसे पूछा है शुरुआत में कितने लीटर एक्स था, तो भाई अट्ठारह लीटर है, उसमें एक्स कितना है, अट्ठारह का पांच बटे आठ मेरे प्यारे भाई एक्स है। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, यानी कि ये आ जाएगा आपका नब्बे बटे आठ। नब्बे बटे आठ का मतलब पैंतालीस बटे चार, यानी कि ग्यारह पॉइंट दो फाइव लीटर, सी ऑप्शन। एक की वैल्यू छह तो तीन की वैल्यू अट्ठारह होगी ना, अट्ठारह का फाइव बाई आठ करेंगे, दो नाम अट्ठारह और चार, पैंतालीस बटे चार तो इलेवन पॉइंट टू फाइव आना चाहिए। सी ये बी ऑप्शन कैसे बता रहे हैं आप लोगों के लिए। <laughs> राजवेद ऑफिशियल करे स्वर्ग के लिए मरना पड़ता है, सरकारी नौकरी के लिए पढ़ना पड़ता है। हैं? अरे क्यों मरने की बात करते हो भाई अभी से? किसी को इसमें कोई समस्या? <laughs> आगे चलते हैं, अगला सवाल आएगा आपके सामने। सवाल नंबर होगा बच्चों यहां पे छत्तीस स्टूडेंट, इसका जवाब दीजिएगा, कौन करेगा बताइएगा। टे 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 टे। हे भगवान, अब जल्दी से पांच हजार लाइक्स पूरे करवा दीजिए भाई। <laughs> खान सर के लाडले कह रहे हैं प्यार करने से पहले प्यार का अंजाम देख लो, अगर यकीन नहीं है तो गजनी और तेरे नाम देख लो। वाह बेटे, कबीर सिंह भी देख सकते हैं, आजकल तो फैशन में है। तुम शाहरुख खान के दिल वाले दुल्हनिया क्यों नहीं देखते? <laughs> बताइए बच्चों क्या है इस सवाल का आंसर? बढ़िया सवाल लग रहा है, है भाई। कोई व्यापारी चालीस रुपए पर केजी के हिसाब से 500 किलो चीनी खरीदता है, 200 किलोग्राम चीनी 10% के प्रॉफिट में बेचता है और 120 ग्राम चीनी 5% के लॉस पर बेचता है। अच्छा, अपने प्रारंभिक निवेश पर 12% का प्रॉफिट हासिल करने के लिए उसे प्रति किलोग्राम किस दर से शेष चीनी को बेचना चाहिए? अगर वो टोटल 12% का प्रॉफिट अर्न करना चाहता है तो उसे पर किलोग्राम किस हिसाब से चीनी बेचनी पड़ेगी? ये आंसर है दोस्त, सवाल है। अब देखो ये सवाल जो है थोड़ा यहाँ पे गलती से डल गया है ना, Alligation का है नहीं, कर लोगे आप इसको कि मुझे करवाना पड़ेगा? चलो मैं करवा देता हूं। 500 किलोग्राम चीनी खरीदी, भाई 200 किलोग्राम चीनी जो है उसने बेच दी 10% के प्रॉफिट में, बची कितनी? 120 किलोग्राम, ये उसने बेची 5% के लॉस पे, तो बचा कितना? 200, 120, 320 हो गया, बचा 180। 180 चीनी को कितने परसेंट के प्रॉफिट पे बेचना चाहिए कि ओवरऑल उसे 12% का प्रॉफिट हो। ओवरऑल, ओवरऑल कितना प्रॉफिट हो? 12%। ठीक है जी, आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही बात समझे, ओवरऑल 12% का प्रॉफिट हो। तो पहले आप मुझे बताओ कि 180 किलोग्राम चीनी को कितने परसेंट के प्रॉफिट में बेचना पड़ेगा, करो। तो देखिए 20 से जा रहा है ना, 20 से आप रेशियो ले लो मेरे प्यारे भी, 10 बार अभी दोस्तों, और ये आपका 6 बार, और ये आपका 9 बार, ठीक है ना। अब तरीके बहुत सारे, आप डेविएशन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वेटेड एवरेज भी। टोटल कितना हो रहा है? टोटल हो रहा है 9 6 15 10 25, तो 25 गुणा 12 300 होना चाहिए मेरे प्यारे भाई, 300, 300 होना चाहिए। ये कितना हो गया बच्चों? 100 हो गया, 100। ये कितना हो गया मेरे दोस्तों? माइनस का 30, 70 हो गया है भाई, 100 और ये माइनस का 30, 70 हो गया। मुझे 300 चाहिए टोटल, तो यहां कितना होगा बच्चों? 230% होना चाहिए। कितने पर? 9 पर।
दो सौ तीस और ये माइनस तीस आपका दो सौ हो गया और ये सौ आपका तीन सौ हो गया, ठीक है जी, दो सौ तीस बटे नौ। तो इतने परसेंट प्रॉफिट पर आपको रिमेनिंग चीनी बेचनी चाहिए। अप्रोक्स कितना आएगा मेरे प्यारे भाई, आंसर काफी दूर दूर है, देख सकते हैं अप्रोक्स भी। तो नौ दूनी अठारह चला जाएगा मेरे दोस्तों अभी, और पांच जीरो अभी, और नौ पंजे पैंतालीस, है ना, ट्वेंटी फाइव से पच्चीस से छब्बीस परसेंट के बीच में आ रहा है ये, है ना, पच्चीस से छब्बीस परसेंट के बीच में आएगा। तो इसका मतलब अगर आपने चालीस रुपए पर केजी के हिसाब से खरीदी है तो चालीस का पच्चीस परसेंट कितना होता है मेरे भाई, पच्चीस परसेंट से ज्यादा आएगा ये। चालीस पे पच्चीस परसेंट प्रॉफिट कमाओगे यानी कि पचास, तो पचास से ज्यादा आना चाहिए, लेकिन छब्बीस परसेंट से कम है ये वैल्यू, तो यानी कि मेरे दोस्तों आपका बावन से कम आना चाहिए, यही आंसर आएगा सी, पचास दशमलव दो दो। चालीस की चीनी है, पच्चीस परसेंट प्रॉफिट कमाओगे यानी कि एक बटे चार, तो पचास की बिकनी चाहिए, पच्चीस परसेंट से ज्यादा है तो पचास से हल्का सा ज्यादा आएगा। That means option should be C. It's a very very basic question. ठीक, आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आएगा, बहुत ही बेहतरीन वायरल क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, ये खूब दबा के इतना पूछ रहा है इनको एग्जामिनर। सवाल नंबर होगा जी आपके सामने थर्टी सेवन स्टूडेंट्स, ये बताइएगा जल्दी से कौन करेगा, बनाओ। एक एग्जाम में दो सौ बहत्तर स्टूडेंट है, उनके एवरेज मार्क्स है फिफ्टी सिक्स पॉइंट सेवन। यदि फेल स्टूडेंट के एवरेज मार्क्स फिफ्टी टू पॉइंट एट हैं और पास स्टूडेंट के सिक्सटी थ्री हैं, तो आपसे पूछा है बताओ क्लास में कितने स्टूडेंट पास हुए हैं। भाई मेरे प्यारे भाई समझने की कोशिश करेगा, दो सौ बहत्तर स्टूडेंट्स हैं, उनके एवरेज मार्क्स हैं फिफ्टी सिक्स पॉइंट सेवन। फेल स्टूडेंट के जो एवरेज मार्क्स है वो फिफ्टी टू पॉइंट एट हैं, जबकि पास स्टूडेंट के जो एवरेज मार्क्स हैं वो सिक्सटी थ्री हैं। पूरी क्लास के एवरेज मार्क्स फिफ्टी सिक्स पॉइंट सेवन है। तो आप एवरेज मार्क्स पे Alligation लगाओगे तो क्या डायरेक्ट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का रेशियो नहीं आ जाएगा? फेल स्टूडेंट के औसत अंक कितने, पास कितने हैं, पूरी क्लास के जो एवरेज मार्क्स हैं वो फिफ्टी सिक्स पॉइंट सेवन है। यहां पे आप लगा सकते हैं Alligation. आप बोलोगे जी बिल्कुल सही, कोई दिक्कत नहीं है, तो ये आ जाएगा तीन है भाई, और ये बारह सिक्स पॉइंट थ्री, ये कितना आ जाएगा मेरे दोस्तों यहां से, तो सत्रह में से आठ गया मेरे प्यारे भाई नौ, और पचपन में से अब आपका ये थ्री पॉइंट नाइन। तो मेरे दोस्तों किससे जा रहा है, तो आप कहोगे सर ये तीन से जा रहा है, इक्कीस रेशियो तेरह। तो फेल स्टूडेंट और पास स्टूडेंट की संख्या का जो रेशियो वो इक्कीस रेशियो तेरह है। तो पूछा है पास स्टूडेंट कितने, तो पास स्टूडेंट है प्यारे भाई तेरह, तेरह का मल्टीपल आएगा, ये उत्तर नहीं हो सकते है भाई, दो बच गए ना, 21 और 13 टोटल 34 हो रहा है मेरे प्यार भी, 34 स्टूडेंट टोटल है, इनकी वैल्यू सवाल में 272 दे रखी है, 8 गुना, तो 13 की वैल्यू भी 8 गुना होगी 104। तो मेरे प्यारे भाई यहां पे जो पास स्टूडेंट है वो 104 है, बी ऑप्शन करेक्ट है। अगला सवाल लीजिएगा दोस्त, सवाल है यहां पर आपके सामने 38, ये बताइए जल्दी से क्या आंसर है इस क्वेश्चन का। A class contents of consist of 20 boys and 30 girls. एक क्लास में 20 लड़के और 30 लड़कियां हैं, ठीक है। In the mid semester exam, mid semester के एग्जाम में average score of girls was 5 higher than that of boys. Boys का जो एवरेज स्कोर है वो गर्ल्स से 5 ज्यादा है, ठीक है, सॉरी गर्ल्स का। फाइनल एग्जाम जब हुआ तो average score of girls dropped by 3, girls का एवरेज स्कोर 3 घट गया, जबकि इंटायर क्लास का, पूरी क्लास का जो एवरेज स्कोर है वो 2 बढ़ गया। तो आपसे पूछा है बॉयज के एवरेज स्कोर में कितने का इंक्रीज हुआ है। तो फाइनल एग्जाम में आपसे पूछा है ये मिड सेमेस्टर एग्जाम में क्या हो रहा था, मुझे इसकी क्या जरूरत है, कोई जरूरत नहीं है। तो भाई बॉयज गर्ल्स हैं, Alligation लगेगा, एक क्लास में बॉयज भी हैं गर्ल्स भी हैं, बॉयज कितने 20, गर्ल्स हैं 30, रेशियो कितना आएगा बॉयज गर्ल्स का 2:3। हुआ क्या, जब फाइनल सेमेस्टर के पेपर हुए तो गर्ल्स का जो एवरेज स्कोर है वो 3 गिर गया, भाई गर्ल्स पढ़ना कम कर रही हैं, 3 गिर गया, जबकि पूरी क्लास का जो एवरेज स्कोर है वो आपका 2 बढ़ गया, पूरी क्लास का एवरेज स्कोर 2 बढ़ गया। तो बॉयज के एवरेज मार्क्स में कितने की वृद्धि हुई है ये आपसे पूछा है, तो क्या आप नहीं कर सकते भाई? 2 में से माइनस तीन को घटाएंगे कितना आएगा प्यारे भाई 5, 2 की वैल्यू 5 है, 2.5 गुना, तो 3 की वैल्यू भी 2.5 गुना होगी 7.5। आप बोलोगे जी सर। भाई अगर ये मीन वैल्यू से कम है, 2 से कम है माइनस तीन, तो 2 से ज्यादा होगा 7.5, 2 से 7.5 ज्यादा होगा, नहीं कितना आएगा 9.5। तो बॉयज का मेरे दोस्तों जो एवरेज स्कोर है वो 9.5 बढ़ गया है। ए ऑप्शन इस सवाल का आंसर है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ठीक, आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर होगा जी आपके सामने यहां पर 39, ये बताइएगा जल्दी से करो।
इतने सवाल कर लीजिए, काफी है, इसके अलावा और कुछ आपको हाथ पांव मारने की जरूरत नहीं है। The average pass percentage of girls in class 10th examination in school is 85% and that of boys is 83%. The average pass percentage of all girls and, uh, uh, all boys and girls in class 10th is 83.7. या बॉयज आएगा। तो आपसे पूछा नंबर ऑफ गर्ल्स कितनी है, uh, क्लास 10th में स्कूल में। मेरे प्यारे भाई सवाल में है क्या भाई, यहां पे आपको दे रखा है किसके बारे में, गर्ल्स के बारे में और बॉयज के बारे में। एक स्कूल में 10वीं की कक्षा में 85% गर्ल्स पास हुई हैं, 85%। बॉयज कितने पास हुए, 83%। जबकि पूरे स्कूल में कितने स्टूडेंट्स पास हुए, 83.7% पूरे स्कूल में। तो Alligation लगाओगे, परसेंटेज पास का किसको बेस मान के निकलता है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को। नंबर ऑफ स्टूडेंट की संख्या का रेशियो आ जाएगा ना। तो Alligation लगाओगे प्यारे भाई कितना आएगा, तो आपका जवाब होगा सर 0.7। ये कितना आएगा, तो आपका यहां से जवाब आएगा सर 1.3। तो रेशियो कितना आएगा, सात रेशियो तेरह। बोलो बात समझे। तो आपसे पूछा लड़कियों की संख्या का प्रतिशत, यानी कि टोटल अगर सात तेरह बीस है तो उसमें से लड़कियां 7 हैं, तो लड़कियों का परसेंटेज है 35%। एक बटे बीस पांच परसेंट, ये सात बटे बीस है, पैंतीस परसेंट गर्ल्स हैं। ए ऑप्शन आंसर है। अगला सवाल लीजिएगा, सवाल आपके सामने आएगा जी यहां पर 40 नंबर, 40 नंबर, जवाब दो, कौन करेगा, करेंगे? A gold biscuit weighing 11 kg contained only 82% gold and rest copper. If it was alloyed, इसको एलॉय किया जाता है एक दूसरे गोल्ड बिस्किट के साथ, जिस, एंड रिजल्टिंग एलॉय में, resulting alloy had a mass of 28 kg। और रिजल्टिंग एलॉय का जो मास था वो 28 केजी था और इसमें 90% सोना था। कितना सोना था? 90%। तो दूसरे बिस्कुट में सोने का प्रतिशत ज्ञात करिए। देखिए आप Alligation भी लगा सकते हो, आप रिवर्स डेविएशन भी लगा सकते हो, जो आपको पसंद आए। अभी आपके पास ना 11 किलो एक सोने का बिस्किट है, जिसमें सोना कितना है, 82% आपका सोना है। आपने इसको दूसरे टाइप के बिस्किट के साथ मिक्स किया, जो mixture बना, mixture का जो वजन है 28 किलोग्राम है, ठीक है ना, एंड दैट रिजल्टिंग अलॉय का मास 28 किलोग्राम है। अगर 11 केजी इसका है तो इसका कितना होगा, 17, 11 और 17 28 होता है, तभी तो mixture का टोटल 28 बनेगा। 11 17 के रेशियो मिक्स किया है और जो आपका mixture बना है मेरे दोस्तों उसमें 90% गोल्ड है। जो रिजल्टेंट mixture बन के आया है उसमें 90% आपका गोल्ड है। तो आपसे पूछा है कि सेकंड गोल्ड बिस्किट में, सेकंड जो आपका गोल्ड का बिस्किट है उसमें गोल्ड का परसेंटेज कितना है।
तो भाई 90 परसेंट से ज्यादा ही होगा ना। अगर ये 90 परसेंट तो ये भी 90 होना चाहिए बच्चों, ये भी 90 होना चाहिए। आप बोलोगे जी सर 90 से कंपेयर करो ये 8 कम है, तो ग्यारह अट्ठे अट्ठासी की कमी हो रही है मेरे प्यारे भाई, तो यहाँ एक्स्ट्रा कर देंगे अट्ठासी परसेंट। कितने पर मेरे दोस्तों? सत्रह पर, बटे सत्रह, तो सत्रह पंजे पिचासी, तो 95 पॉइंट समथिंग आएगा। सी ऑप्शन करेक्ट है, 95.2। ए नहीं है, सी ऑप्शन करेक्ट है दोस्त। ये सवाल समझ में आया सभी लोगों को? ठीक है भाई, टोटल 28 था ना, एक 11 ये है, इसमें 82 परसेंट, ये 17 बचेगा। रिवर्स क्वेश्चन है, अगर ओवरऑल 90 परसेंट है तो ये भी 90 होना चाहिए, ये भी 90 होना चाहिए। कंपेयर करते हैं, ये बयासी कितना कम है, 8 परसेंट कम है, तो ग्यारह अट्ठासी कम है। बैलेंस करने के लिए अट्ठासी एक्स्ट्रा कर देंगे, कितने पर? 17 किलो पर, बटे 17 जी। अगला सवाल लेंगे, सवाल नंबर होगा जी आपके सामने यहां पर एक कौन सा क्वेश्चन था, ये सवाल था आपका 40 नंबर। हम लेंगे अगला क्वेश्चन 41, इसको करो जल्दी से। जिसको ये वाला प्रोसेस नहीं आया वो Alligation से कर लो। एक एग्जाम में 80 सवाल हैं जिसमें अनीता ने पहले 55 में से 60 परसेंट सही कर दिए। पूरे एग्जाम में 70 परसेंट स्कोर पाने के लिए उसे बाकी में से कितने परसेंट सही करने होंगे बाकी में से? तो देखिए एक, एक एग्जाम में 80 सवाल है, पहले 55 में से कितने सही कर दिए 60 परसेंट, बाकी कितने बचे? 80 में से अगर मैं 55 घटाऊं तो बाकी बचे 25। 25 में कितने परसेंट सही करने होंगे कि ओवरऑल उसका स्कोर जो आए वो 70 परसेंट आए, 70 परसेंट, यही है। आप बोलोगे जी बिल्कुल सही, कोई तकलीफ नहीं है। तो यानी कि ये रेशियो कितना है, ग्यारह रेशियो पांच है, आप इसको बेसिक से भी कर सकते हैं, इलेवन रेशियो फाइव है। भाई अगर ये 70 है तो ये भी 70 परसेंट होना चाहिए, ये भी 70 परसेंट होना चाहिए। आप बोलोगे जी सर, पर यहां मेरे दोस्तों दस परसेंट कम है, है ना, ग्यारह का दस परसेंट कम है, तो बैलेंस करने के लिए एक्स्ट्रा करना होगा मेरे दोस्तों एक सौ दस परसेंट। ठीक है, कितने सवाल में? बटे पांच, एक सौ दस बटे पांच बाईस, तो सत्तर प्लस बाईस यानी कि नाइन्टी टू परसेंट। तो रिमेनिंग सवालों में से उसे नाइन्टी टू परसेंट सही करने होंगे। ठीक है, यहां भी आप रिवर्स डेविएशन के इस्तेमाल से बहुत जल्दी कर सकते हैं। अगला सवाल होगा, सवाल नंबर आपके सामने आएगा बच्चों यहां पर बयालीस नंबर। ये करिएगा जी, क्या उत्तर है इस सवाल का, करो।
यस और नो? अरे मजा आ रहा है कि नहीं, पहले ये बताइएगा। ठीक है, सवाल इसमें आसान भी है, मॉडरेट भी है, मैक्सिमम लेवल भी है, मिनिमम लेवल भी है। वैरायटी टाइप हमने कोई नहीं छोड़ा, सारे टाइप के सवाल करे हैं। एक आदमी, a man sells a packet at 21% profit and pencil at 48% profit. He earns अट्ठारह सौ नब्बे रुपए प्रॉफिट, उसे 1890 का प्रॉफिट हुआ। बट लेकिन यदि वह पेन को इक्कीस बटे चार परसेंट प्रॉफिट में बेचता है, पेंसिल को 15% लॉस में बेचता है, तो भाई ना तो उसे कोई प्रॉफिट हुआ ना ही उसे कोई लॉस हुआ। तो पेन और पेंसिल के कॉस्ट प्राइस बताओ। पैकेट नहीं है दोस्तों, यहां पे पेन है, करो। This is one of the most important question, mains में भी ये लेवल का सवाल आता है, ठीक है ना। एक आदमी मेरे दोस्तों पेन को बेचता है 21% प्रॉफिट में, पेंसिल को बेचता है 48% प्रॉफिट में, उसे प्रॉफिट कितना हुआ? 1890 रुपए का प्रॉफिट हुआ। ये पहली लाइन है, यहां से कुछ पता नहीं चला। सेकंड लाइन इंपॉर्टेंट है, अगर वो पेन को इक्कीस बटे चार परसेंट प्रॉफिट में बेचे, पेंसिल को 15% लॉस में बेचे, तो ना ही उसे कोई प्रॉफिट होगा ना ही उसे कोई लॉस होगा। इस बात का मतलब भी आप समझ रहे हैं, इस बात का मतलब क्या है? देखो, नो प्रॉफिट नो लॉस का मतलब है जैसे आप एक पेन लाए, एक पेंसिल लाए, पेन पे आपने जितना प्रॉफिट कमाया पेंसिल पे आपको उतना नुकसान हो गया, ओवरऑल जीरो। पेन पे 10 रुपए कमाए, पेंसिल पे 10 रुपए गंवाए, तो ओवरऑल जीरो आ जाएगा कि नहीं? यानी कि अगर आपको पेन पे इक्कीस बटे चार परसेंट प्रॉफिट हो रहा है तो पेन के प्राइस का इक्कीस बटे चार परसेंट जो होगा, पेंसिल पे आपको 15% लॉस हो रहा है तो पेंसिल के प्राइस के 15% के बराबर होगा। They should be equal. बोलो, तो यहां से आप पेन और जो हमारी पेंसिल है उनके सीपी का रेशियो, कॉस्ट प्राइस का रेशियो निकाल सकते हैं। कितना आ जाएगा? तीन सत्ते इक्कीस और ये तीन पंजे पंद्रह, है ना, बीस रेशियो सात। तो पेन और पेंसिल के सीपी का जो रेशियो बीस रेशियो सात आ जाएगा। आप बोलोगे जी सर बीस रेशियो सात तो सारे ही ऑप्शन में है, ऑप्शन से तो होगा नहीं, अब करना पड़ेगा। अब पहली लाइन का इस्तेमाल होगा कि अगर पेन को 21% प्रॉफिट में बेचे, पेंसिल को 48% प्रॉफिट में बेचे, तो प्रॉफिट होगा 1890। ये पेन और पेंसिल के सीपी का रेशियो है। मुझे ना इनकी परसेंटेज निकालनी है, तो कैलकुलेशन को आसान करने के लिए एक एक जीरो बढ़ा देते हैं, दो दो जीरो सॉरी ना, परसेंटेज निकालनी है। अगर पेन 2000 का है, पेंसिल 700 की है, पेन पे कितना प्रॉफिट है 21%, तो 2000 का 21% कितना है 420, तो पेन पे 420 प्रॉफिट है। पेंसिल पे कितना प्रॉफिट है 48%, पेंसिल है 700 की, 700 का 48% कितना है मेरे दोस्तों 280 और 56, 336, पेंसिल पे 336 का प्रॉफिट है। टोटल प्रॉफिट कितना आ जाएगा मेरे दोस्तों यहां से 756, टोटल प्रॉफिट होगा 756 यूनिट।
इसकी ही वैल्यू सवाल में अट्ठारह सौ नब्बे रुपए दे रखी है। आप बताओ कितने गुना है दोस्त? ठीक है भाई, यही आ गया। सात सौ छप्पन की वैल्यू सवाल में अट्ठारह सौ नब्बे दे रखी है, कितने गुना? तो आप कहोगे सर एक सौ नवासी का चार गुना ये है और चार से दस यानी कि ढाई गुना हो गया, ये टू पॉइंट फाइव टाइम्स है, ढाई गुना है मेरे दोस्तों, तो ये भी ढाई गुना होना चाहिए। तो दो हजार का ढाई गुना पांच हजार रुपए। पेन आपका पांच हजार का है, पेंसिल है सात सौ का ढाई गुना सत्रह सौ पचास, पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, पेंसिल है सत्रह सौ पचास रुपए की। सी ऑप्शन इस सवाल का आंसर है। बताओ अब इससे आसान सवाल क्या बनेगा? यहां Alligation लगाते हैं बच्चे ना इस लाइन में, जबकि इस लाइन में Alligation लगाने की जरूरत ही नहीं है। लॉजिकली सोचो ना कि पेन पे जितना प्रॉफिट कमा रहे हो पेंसिल पे उतने का नुकसान हो गया, तभी तो overall no profit no loss आया। आगे चलेगा, अगला सवाल लेंगे स्टूडेंट। सवाल आपके सामने आएगा यहां पर 43 नंबर बच्चों, जवाब दो क्या उत्तर है सवाल का जी, बनाइए। देखिएगा मेरे प्यारे भाई, हालांकि देखो ये सवाल मैंने इसलिए लिया है, प्री में डबल Alligation आने के सवालों की प्रोबेबिलिटी कम है, लेकिन एक क्वेश्चन मैं आपको करवा देता हूं, इसमें डबल Alligation लगेगा। समझिएगा जरा इस सवाल को कहना क्या चाह रहा है। एक सोसाइटी में मेल, फीमेल और बच्चे रहते हैं। मेल, फीमेल और बच्चे की जो एवरेज एज है वो 48, 42 और 12 साल है, जिसमें मेल और फीमेल की एवरेज एज 46 है, जबकि फीमेल और बच्चे की एवरेज एज 30 साल है। तो आपसे पूछा है यहां पर चिल्ड्रन और मेन की एवरेज एज क्या होगी, बच्चे और पुरुष की औसत एज क्या होगी। बहुत अच्छा सवाल है, सुनेगा। तो एक सोसाइटी में मेन है, वुमेन है और चिल्ड्रन है, उनकी एवरेज एज दे रखी है। मैन और वुमेन टुगेदर की एवरेज एज 46 है। भाई ध्यान सुनेगा, मैन और वुमेन इनकी एवरेज एज, मैन की एवरेज एज कितनी है, बयालीस और सॉरी अड़तालीस, वुमेन की है बयालीस, जबकि मैन और वुमेन की एवरेज एज है छियालीस, फोर्टी सिक्स। तो रेशियो कितना आ जाएगा भाई, Alligation लगाओगे तो आ जाएगा चार, अभी आ जाएगा चार रेशियो दो, यानी कि दो अनुपात एक। मैन और वुमेन की संख्या का जो रेशियो वो दो अनुपात एक है। इसके बाद सवाल में यह भी दे रखा है कि महिला एवं बच्चे की औसत आयु तीस है। भाई महिला की वो, वुमेन की बयालीस है, बच्चे की तीस है, सॉरी बच्चे की एवरेज एज है बारह।
वुमेन की एवरेज एज बयालीस है, बच्चे की बारह है, और वुमेन प्लस चिल्ड्रन, महिला एवं बच्चे की एवरेज एज है तीस। तो यहाँ पे Alligation लगाएंगे बच्चों कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका अट्ठारह और ये आपका आ जाएगा बारह। अभी अट्ठारह आ जाएगा और ये आपका बारह आ जाएगा। अट्ठारह रेशियो बारह का मतलब तीन अनुपात दो, थ्री रेशियो दो। तो क्या आप यहां से मैन, वुमेन और चिल्ड्रन की संख्या का रेशियो नहीं निकाल सकते? अच्छा, उसकी जरूरत ही नहीं है। आपसे सवाल में पूछा है चिल्ड्रन और मैन की एवरेज है, चिल्ड्रन और मैन टुगेदर की, तो चिल्ड्रन और मैन पे ध्यान दीजिए, मैन और चिल्ड्रन पे आपको ध्यान देना है, समझने की कोशिश करो। ये दो रेशियो आ गए, ये मैन वुमेन की संख्या का रेशियो है, ये वुमेन और चिल्ड्रन की संख्या का रेशियो है। तो मेरे दोस्तों यहां वुमेन तीन है या एक है, गलत बात है, यहां भी तीन बना लेते हैं, अभी छह से तीन से गुणा हो जाएगी, यानी कि आदमी अगर छह हैं तो बच्चे आपके दो हैं, आदमी अगर छह हैं तो वुमेन तीन है, बच्चे दो हैं। तो मैन और चिल्ड्रन की संख्या का जो रेशियो है, मैन और चिल्ड्रन की संख्या का रेशियो वो तीन रेशियो एक है। तो सबसे पहले आपको Alligation लगा के मैन और चिल्ड्रन की संख्या का रेशियो लगाना निकालना होगा। मैंने एक ही Alligation में लगा दिया है। अब, अब ये आगे का सवाल या तो वापस से Alligation से कर सकते हैं या डेविएशन से कर सकते हैं। भाई सवाल में मैन की एवरेज एज कितनी है, अड़तालीस, चिल्ड्रन की एवरेज एज कितनी है, बारह। आपसे पूछा है मैन और चिल्ड्रन की एवरेज एज कितनी है, मैन प्लस चिल्ड्रन की, तो आप कहोगे सर अड़तालीस थी एक सौ चौवालीस और बारह एक सौ छप्पन, एक सौ छप्पन बटे चार, यानी कि मेरे दोस्तों थर्टी नाइन ईयर्स। तो मैन प्लस चिल्ड्रन की जो एवरेज एज है वो उनतालीस साल है, सी ऑप्शन आंसर है। यहां आप Alligation भी लगा सकते हो, डेविएशन भी लगा सकते हो, डाटा बहुत आसान है, वेटेड एवरेज भी हो गया, कुछ भी कर सकते हो। लेकिन यहां पे आपको ये बेस वैल्यू निकालने के लिए दो बार Alligation लगाना ही पड़ेगा। ठीक है जी, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आएगा, यहां पे ये बताइएगा जल्दी से चौवालीस बोलो जी। Now this is one of the most important सवाल ऑफ एलॉय। एलॉय में इससे महत्वपूर्ण सवाल नहीं बनता अगर उसको एक अच्छे लेवल का सवाल बनाना है एग्जामिनर को। सुनो, एलॉय ए में गोल्ड और सिल्वर हैं, गोल्ड 89% है, सिल्वर 11% है। एलॉय बी में गोल्ड और सिल्वर हैं, गोल्ड 75% है, सिल्वर 9% है और बाकी उसमें इंप्योरिटीज है, बाकी उसमें गंदगी है।
एलॉय सी बनाई जाती है ए और बी को मिक्स करके। एक हम एलॉय सी बनाते ए और बी को मिक्स करके, जिसमें ten is to three by seven percent आपका सिल्वर है। तो आपसे पूछा है एलॉय सी में गोल्ड का परसेंटेज क्या होगा। अब गोल्ड का परसेंटेज डायरेक्ट नहीं आएगा, पहले आप ये तो पता लगाओ कम से भी कम कि एलॉय ए और एलॉय बी को मिलाया किस रेशियो में गया है। वो कैसे पता लगाओगे? सिल्वर पे Alligation लगा के। भाई एलॉय ए में कितना सिल्वर है? एलॉय ए में 11% सिल्वर है। एलॉय बी में कितना सिल्वर है? एलॉय बी में आपका 9% सिल्वर है। हमने इन दोनों को इस प्रकार से मिक्स किया है कि जो भी हमारा mixture बना है उस mixture में ten is to three by seven percent silver है। तो आप यहां पे Alligation लगा के ये पता लगा दोगे ना कि ए और बी को किस रेशियो मिक्स किया गया है। तो जब घटाओगे one is to three by seven, दस बटे सात आएगा। इसमें से घटाओगे मेरे दोस्तों कितना आएगा? ये आपका चार बटे सात आएगा। दस बटे सात रेशियो चार बटे सात कितना आ गया? पांच अनुपात दो। यानी कि ए और बी को, एलॉय ए और एलॉय बी को पांच अनुपात दो के रेशियो मिक्स किया गया है। बच्चों बात समझे कि नहीं समझे? आपसे पूछा है कि जो हमारा थर्ड एलॉय सी है उसमें कितना गोल्ड है। भाई एलॉय ए में कितना गोल्ड था? एलॉय ए में 89% गोल्ड था। एलॉय बी में कितना गोल्ड था? एलॉय बी में 75% गोल्ड था। रिजल्टेंट mixture में कितना गोल्ड होगा दोस्त? रिजल्टेंट mixture में तो 75 और 89 के बीच में आना चाहिए था। सारी ऑप्शन है। देखो दोस्त, रिजल्टेंट mixture में एलॉय सी में कितना गोल्ड है ये निकालना है। तो देखिए मेरे दोस्त ध्यान से समझने की कोशिश करेगा। 89 को आप ऐसे लिख सकते हैं 75 प्लस 75% प्लस 14% आप बोलोगे जी सर 75% तो यहां भी है, 75% तो यहां भी है, 75% तो होगा ही होगा, आप बोलोगे जी सर। यहां ना 5 का 14% ये एक्स्ट्रा है, ये जो भी एक्स्ट्रा है ना मेरे प्यारे भी आपको निकालना है टोटल में, टोटल में बांट देंगे 5 और 2 7 यानी कि 10। तो 75 प्लस 10 85% आपका एलॉय सी में गोल्ड का परसेंटेज होगा। बी ऑप्शन करेक्ट है। आप इस सवाल को Alligation, रिवर्स Alligation से भी कर सकते हैं। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया सवाल था, जबरदस्त, सभी को समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन लेंगे, सवाल नंबर है आपके सामने 45, ये करिएगा।
ना। ये वही है क्या, सभी लड़कों तीस परसेंट अधिक है? हाँ, ये वायरल क्वेश्चन है मेरे प्यारे भाई, मतलब पिछले दो तीन साल में इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछा गया, mixture alligation का सबसे ज्यादा यही पूछा गया है। एक क्लास में बॉयज की संख्या का गर्ल्स की संख्या से रेशियो चार रेशियो पांच है। एक क्लास में बॉयज और गर्ल्स की संख्या का रेशियो फोर रेशियो फाइव है। यदि सभी बॉयज और गर्ल्स के एवरेज मार्क्स सत्तर हैं, बॉयज और गर्ल्स के एवरेज मार्क्स गणित में सत्तर हैं सभी के, लड़कियों के एवरेज मार्क्स लड़कों से तीस परसेंट ज्यादा हैं। यहां भी बेइज्जती सवालों में बेइज्जती है तुम्हारी। लड़कियों के जो एवरेज मार्क्स हैं वो बॉयज से थर्टी परसेंट ज्यादा है, मतलब क्या हुआ, थर्टी परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू तीन बटे दस। अगर बॉयज के एवरेज मार्क्स दस हैं तो लड़कियों के एवरेज मार्क्स हैं तेरह। तो आपसे पूछा है बॉयज का स्कोर क्या है, बॉयज के एवरेज मार्क्स क्या हैं, आपसे पूछा गया है, करो। ये एवरेज मार्क्स की बात हो रही है, एवरेज मार्क्स की, ठीक है दोस्त। लड़कियों के मार्क्स जो है गर्ल्स बॉयज से थर्टी परसेंट ज्यादा हैं। भाई बॉयज के कितने आए चालीस, लड़की को आए तेरह पंजे पैंसठ, तो चालीस और प्लस पैंसठ कितना हो जाएगा आपका एक सौ पांच। एक सौ पांच टोटल मार्क्स आए कितने स्टूडेंट्स के, नौ स्टूडेंट्स के। ये आपके पूरी क्लास के मार्क्स हो गए। सवाल में इसके वैल्यू सत्तर दे रखी है, सत्तर बताओ कितने गुना है, पैंतीस ती एक सौ पांच, पैंतीस दूनी सत्तर, यहां से तीन तिया नौ, यहां से मेरे प्यारे भाई एक की वैल्यू आ गई छह, तीन दूनी छह, एक की वैल्यू सिक्स आ गई, ठीक है। अगर एक की वैल्यू यहां से छह आ गई तो बॉयज के एवरेज मार्क्स पूछा है दस, दस की वैल्यू भी छह गुना आ जाएगी साठ, साठ आंसर है सवाल का। बोलो क्या तकलीफ थी इस सवाल में? इससे आसान सवाल नहीं बन सकता, आप उड़ उड़ के कर सकते हैं। अगला सवाल दीजिएगा, सवाल नंबर है जी फोर्टी, हाँ सिक्स, बनाओ। जिस बच्चे ने सवाल कर दिया ये समझो कि उसको वाकई में कंसेप्ट पता है, उसने रटा नहीं है केवल। यदि किला किसी रेक्टेंगल की लंबाई तेरह परसेंट बढ़ जाती है, चौड़ाई आठ परसेंट कम हो जाती है, तो रेक्टेंगल के पेरीमीटर में कितने प्रतिशत का चेंज होगा, परिमाप में कितने प्रतिशत का चेंज होगा, सवाल ये है आपके सामने। बहुत सारे बच्चे तेरह और माइनस आठ का सक्सेसिव निकालने लगेंगे, इसका आंसर है कैन नॉट बी डिटरमाइन, ज्ञात नहीं कर सकते। अगर इस सवाल में आपसे पूछा होता ना, अगर इस सवाल में पेरीमीटर की बजाय अगर आपसे पूछा होता एरिया में कितना चेंज आएगा, तो रेक्टेंगल का एरिया होता है लंबाई गुणा चौड़ाई, बीच में मल्टीप्लाई है, और मल्टीप्लाई मतलब होता है सक्सेसिव। तेरह और माइनस आठ का आप सक्सेसिव लगा लेते तो रेक्टेंगल का जो एरिया है मेरे प्यारे भाई, ये इतने परसेंटेज आपका चेंज होगा, है ना। पांच में से वन पॉइंट जीरो फोर घटाएंगे ठीक है, तो 3.96% इंक्रीज आ जाएगा। लेकिन सवाल में आपसे पूछा है पेरीमीटर, रेक्टेंगल का जो परिमाप होता है वो होता है ट्वाइस ऑफ लंबाई प्लस चौड़ाई। तो परिमाप डिपेंड करता है लंबाई प्लस चौड़ाई पे। लंबाई में चेंज दे दिया, चौड़ाई में चेंज दे दिया, बीच में प्लस आ रहा है, प्लस का मतलब होता है डेविएशन। ओवरऑल चेंज आप तभी निकाल सकते हो जब लंबाई चौड़ाई की वैल्यू दी हो या लंबाई चौड़ाई का रेशियो दिया हो। तो इसका answer can not be determine होगा, ज्ञात नहीं कर सकते। अगला सवाल, सवाल नंबर है आपके सामने 47। ये करिए दोस्त, एक आयत की लंबाई 66.5 है, चौड़ाई 39.3 है, लंबाई 40% बढ़ती है, चौड़ाई 23% घटती है। तो आपसे पूछा है रेक्टेंगल के पेरीमीटर में कितना प्रतिशत का परिवर्तन आएगा। अभी अभी समझाया कि रेक्टेंगल का जो परिमाप होता है, जो परिधि होती है, वो क्या होती है, लंबाई प्लस चौड़ाई पे डिपेंड करती है। आप बोलोगे जी सर। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको रेक्टेंगल की लंबाई और चौड़ाई का रेशियो चाहिए, ठीक है ना। रेशियो से ही काम चल जाएगा, एग्जैक्ट वैल्यू की जरूरत भी नहीं है। यहाँ पे आपको लंबाई और चौड़ाई दे रखी है एग्जैक्ट, तो आप इसका रेशियो ले लो। है भी किससे जा रहा है मेरे दोस्तों, 133 से, है ना, बटे तीन बटे तीन किया ना भाई, तीन गुना है और ये आपका मेरे दोस्तों पांच गुना है। लंबाई चौड़ाई का रेशियो है पांच रेशियो तीन। लंबाई क्या हुआ, लंबाई 40% बढ़ गई, चौड़ाई क्या हुआ, 23% घट गई। तो परिमाप में कितना प्रतिशत के चेंज आएगा परिमाप में, तो परिमाप में चेंज आएगा, डाटा बहुत आसान है, वेटेड एवरेज से हो जाएगा मेरे दोस्त, 40 पंजे 200 और 23 तिया उनहत्तर, तो 200 में से आप 69 जब आप घटाओगे तो 131 आएगा, 131% आउट ऑफ 8। पॉजिटिव आया है तो इंक्रीज होगा मेरे प्यारे भाई, इंक्रीज कितना आएगा, 8 से सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, सोलह बार चला जाएगा, सी ऑप्शन, सोलह दशमलव तीन सात पांच परसेंट इंक्रीज आएगा। बताओ कर लेंगे, जबरदस्त सवाल है मेरे प्यारे भाई। चलो एक क्वेश्चन और करेंगे इस पे लास्ट, 48 बनाइए, इस टाइप का लास्ट क्वेश्चन है और this is one of the best सवाल ऑफ दिस कंसेप्ट। इस कंसेप्ट पे इससे बढ़िया सवाल बनता ही नहीं है। करो। एक रेक्टेंगल की लंबाई 30% बढ़ जाती है, उसकी चौड़ाई 10% बढ़ जाती है, उसका पेरीमीटर 15% बढ़ जाता है। यदि शुरुआत में आयत का परिमाप 400 था, शुरुआत में आयत का परिमाप 400 था, तो आयत का नया क्षेत्रफल ज्ञात करो। आयत का नया क्षेत्रफल ठीक है ना। देखिए आप इसको ऑप्शन से करने की कोशिश कर सकते हो, मल्टीप्लायर वगैरह से। सॉल्यूशन मैं आपको समझाता हूं। आप जानते हैं आयत की जो लंबाई है वो कितनी बढ़ गई, तीस परसेंट, चौड़ाई कितनी बढ़ गई, दस परसेंट, और पेरीमीटर होता है लंबाई प्लस चौड़ाई। कुछ बच्चे कहेंगे सर पेरीमीटर तो दोगुना ऑफ लंबाई प्लस चौड़ाई होता है। देखिए दो तो एक कांस्टेंट है, पेरीमीटर डिपेंड किस पे करता है, लंबाई प्लस चौड़ाई पे, यानी कि पेरीमीटर बढ़ गया पंद्रह परसेंट। तो ये Alligation है, Alligation लगाओगे तो क्या लंबाई चौड़ाई का रेशियो नहीं आ जाएगा रेक्टेंगल की? आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। पंद्रह माइनस दस पांच और तीस माइनस पंद्रह पंद्रह, पांच रेशियो पंद्रह यानी कि एक अनुपात तीन। तो रेक्टेंगल की लंबाई चौड़ाई का जो रेशियो है वो एक अनुपात तीन आ गया। अगर लंबाई चौड़ाई का रेशियो एक अनुपात तीन है तो रेक्टेंगल का मेरे प्यारे भाई एरिया कितना होगा? एरिया निकलेगा, पेरीमीटर दिया हुआ चार सौ, लंबाई अगर एक है चौड़ाई तीन है तो पेरीमीटर आएगा दोगुना ऑफ लंबाई प्लस चौड़ाई, तीन और एक चार, चार दूनी आठ। सवाल में आठ की वैल्यू चार सौ सेंटीमीटर दी है मेरे प्यारे भी, पचास गुना, फिफ्टी टाइम्स। तो इसका मतलब आपकी लंबाई भी पचास गुना होगी पचास, और चौड़ाई भी आपकी पचास गुना होगी डेढ़ सौ, यानी कि एरिया आएगा पचास गुना डेढ़ सौ, पिछहत्तर सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। तो रेक्टेंगल का जो एरिया है वो पिछहत्तर सौ आ गया। भाई लंबाई अगर एक है चौड़ाई अगर तीन है तो एरिया भी तीन होगा, एक एक तिया तीन। लेकिन पेरीमीटर पचास गुना है तो एरिया कितना होगा, पचास का स्क्वायर गुना, यानी कि पिछहत्तर सौ रेक्टेंगल का एरिया आ गया। पिछहत्तर सौ ऑप्शन में है ही नहीं। ये रेक्टेंगल का पुराना एरिया आया है मेरे दोस्तों। अगर आपसे ओरिजिनल क्षेत्रफल पूछा होता रेक्टेंगल का ये आया, सवाल में पूछा नया क्षेत्रफल बताओ भाई, तो नया निकालना होगा ना। रेक्टेंगल की लंबाई तीस परसेंट बढ़ी है, चौड़ाई दस परसेंट बढ़ी है, तो एरिया क्या बढ़ गया? एरिया बढ़ गया तीस और दस का सक्सेसिव, तीस और दस का सक्सेसिव होता है तैंतालीस परसेंट। तो रेक्टेंगल का जो एरिया है वो तैंतालीस परसेंट बढ़ गया है। तो रेक्टेंगल का जो नया एरिया होगा वो पिछहत्तर सौ सेंटीमीटर स्क्वायर का एक सौ तैंतालीस परसेंट होगा, एक सौ तैंतालीस परसेंट। सौ परसेंट तो था ही, तैंतालीस परसेंट बढ़ गया तो रेक्टेंगल का नया एरिया हो गया एक सौ तैंतालीस परसेंट। ये न्यू क्षेत्रफल आएगा, ठीक है ना। परसेंटेज से यहां से दो जीरो कट जाएंगी, तो पांच तिया पंद्रह, पांच, ठीक है। तो ये तो आएगा नहीं डेसिमल में ना, एंड में जीरो आएगा, पांच आना चाहिए। पिछहत्तर गुणा एक सौ तैंतालीस बच्चों क्या आएगा, एक सौ तैंतालीस। देखो पिछहत्तर में पच्चीस छुपा होता है, पच्चीस तो यही आ रहा है, पच्चीस का मल्टीपल ये पच्चीस का है ही नहीं। आंसर ए ऑप्शन है।
ठीक सर, मेरा एयरफोर्स अग्निवीर में सिलेक्शन हो गया है, ए आर छब्बीस आई है, क्या मुझे ज्वाइन करना चाहिए एयरफोर्स या फिर मैं सीपीओ और cgl में ऑफिसर बनने के लिए प्रिपरेशन कंटिन्यू रखें, प्लीज गाइड मी। भाई अगर आप अग्निवीर बनने जा रहे हैं तो एक बार कर लीजिए ज्वाइन, ठीक है भाई। आपको अगर लगता है कि मैं सीपीओ cgl निकालूंगा तो गवर्नमेंट जॉब छोड़ने का कोई दिक्कत नहीं, आप एक बार डिपार्टमेंट ज्वाइन कर लो, वहां पे हाथ पांव जोड़ो, एप्लीकेशन डालो और लीव ले लो, ठीक, और आप पांच छह महीने तैयारी करो, लेकिन ऐसे छोड़ो मत कि मैं इसको ज्वाइन ही नहीं कर रहा। भगवान भी बुरा मानते कि आपको कोई चीज दी गई आपने उसकी कदर नहीं करी। ये बताइएगा। अगला सवाल, सवाल नंबर है उनचास, ठीक। अरे कर लोगे अभी ये टाइप? पता भगवान ही जाने तुम क्या करोगे जिंदगी में। जी बच्चा कह रहा है सर एक question YouTube and paid batch के कोर्स में क्या डिफरेंस है? रणवीर पांडे, कोई डिफरेंस नहीं है, बस वहां स्पीड मेरी एक बटा दस है। <laughs> जितनी यहाँ स्पीड है वहां एक बटा दस है। यहाँ मैं स्लाइड पे, ठीक है भाई, और यहाँ मल्टीप्लाई दस है, स्पीड कम है। या जैसे स्लाइड में हवाबाजी में कंसेप्ट समझाते वहां नहीं है, मैं कभी भी स्लाइड पे नहीं बताता, मैं सारे कंसेप्ट लिख के डिटेल में बताता हूं। जितनी देर में हम यहाँ पूरा चैप्टर समाप्त कर रहे हैं उतनी देर हम वहां केवल कंसेप्ट ही सीखते हैं। नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ जितना मैं यूट्यूब पे आपको करवा रहा हूं इससे लगभग लगभग बीस गुना है, बीस गुना करवाते हैं। ठीक है नित्यश्री भाई, ये बताओ जल्दी से, ये बहुत अच्छा सवाल है प्यारे स्टूडेंट्स, जबरदस्त क्वेश्चन है, इनकम एक्सपेंडिचर सेविंग वाला। ऋतु की जो सेविंग है उसके खर्चे का अट्ठाईस परसेंट है, उसकी इनकम पैंतालीस परसेंट बढ़ती है, उसका खर्चा चौवन पॉइंट एक परसेंट बढ़ता है, तो उसकी सेविंग कितने परसेंट बढ़ी होगी? आप इस सवाल को सौ मान के भी कर सकते हो, लेकिन आपकी पुस्तकें बिक जाएंगी, इस सवाल का उत्तर नहीं आएगा। ठीक, alligation से भी कर सकते हो, मुझे प्यार है डेविएशन से, क्योंकि जानते इनकम बराबर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग, जहां बीच में प्लस मतलब डेविएशन, जहां बीच में मल्टीप्लाई मतलब सक्सेसिव। तो यहां पे सवाल जो दिया है वो ये दिया है कि ऋतु का जो बचत है वो उसके खर्चे का अट्ठाईस परसेंट है, अट्ठाईस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू सत्ताईस सात बटे पच्चीस है ना, खर्चे का सात बटे पच्चीस है, यानी कि खर्चा अगर पच्चीस है तो ऋतु की जो बचत है वो सेवन है। अब हुआ क्या? हुआ ये मेरे प्यारे बच्चे कि ऋतु की मंथली इनकम पैंतालीस परसेंट बढ़ गई। इनकम का मतलब expenditure plus saving, expenditure plus saving पैंतालीस परसेंट बढ़ गया।
खर्चा चौवन पॉइंट एक परसेंट बढ़ गया ऋतु का, चौवन पॉइंट एक परसेंट। तो पूछा है सेविंग्स कितने परसेंट बढ़ी? भाई अगर 45 परसेंट ये बढ़ा है तो ये भी 45 बढ़ना चाहिए, ये भी 45 बढ़ना चाहिए। लेकिन प्यारे भाई ये 45 नहीं, ये तो चौवन पॉइंट एक बढ़ा है, ये 9.1 परसेंट एक्स्ट्रा बढ़ा है, ये 25 का 9.1 परसेंट एक्स्ट्रा बढ़ा है। तो यहाँ मेरे दोस्तों कम कर देंगे, 25 का 9.1 परसेंट लेस कर देंगे बैलेंस करने के लिए, बटे सेवन, बटे सेवन आएगा मेरे दोस्तों। तो सात से जाएगा मेरे प्यारे भाई 1.3 बार, तो 25 गुणा 1.3 कितना आ जाएगा जी, साढ़े बत्तीस। और 45 में से साढ़े बत्तीस आप घटाओगे तो साढ़े बारह परसेंट, यही है। यानी कि आपकी सेविंग जो है वो साढ़े बारह परसेंट इंक्रीज हुई है। डी ऑप्शन आंसर है, यही आ रहा है सभी का, ठीक है भाई। पांच तो कॉमन ही आ जाएगा, तो नाइन माइनस सिक्स पॉइंट फाइव यानी कि टू पॉइंट फाइव, ठीक, बिल्कुल सही। साढ़े बारह परसेंट यहां पे इंक्रीज हुई है आपकी सेविंग्स। हाफ सेंचुरी अर्धशतक मारने वाले हैं, खिलाड़ियों के तो बस की नहीं है हमारे अर्धशतक मारना, हम ही मार देते हैं। ये बताइएगा पचास नंबर सवाल कौन करेगा इस क्वेश्चन को, ठीक। ये जो सवाल आपके सामने दिया है ये मेंस के पेपर में आया है बच्चों 2019 में। कितने बच्चे करेंगे इसको? टें टें। एन संख्याओं का एवरेज है 45, 60 परसेंट संख्याओं में से <laughs> ssc वाला कह रहे हैं गरियादो गुरुजी वीडियो रिकॉर्ड करना है यूट्यूब पर अपलोड करने के लिए। <laughs> चुप रहो, क्लिप डाल दोगे तुम ये काट के हैं एन संख्याओं के। <laughs> फिर तुम जो है वीडियो पे थंबनेल चलकोगे डालोगे एकदम खतरनाक वाले, gagan pratap sir ने दी लाइव क्लास में बच्चों को गाली, विद्यार्थियों का नहीं किया सम्मान, विद्यार्थी मंडल जो है एक साथ जुड़े। <laughs> एन संख्याओं का एवरेज 45 है, 60 परसेंट संख्याओं में से हर एक में पांच जोड़ दिया जाता है, बाकी संख्याओं में से हर एक में से 10 घटा लिया जाता है। तो इस प्रकार जो संख्याएं आएंगी उन सबका एवरेज क्या होगा? 60 परसेंट का मतलब होता है तीन बटे पांच। और जैसे टोटल पांच संख्याएं तो उसमें से तीन में हर एक में पांच जोड़ दिया, बाकी कितनी बची मेरे दोस्तों? दो। दो संख्याओं में से हर एक में से आपने दस घटा लिया, तो बताओ कितने का चेंज आएगा प्यारे बच्चे? तो आप कहोगे सर तीन पंजे पंद्रह, और ये माइनस का बीस, यानी कि माइनस फाइव का चेंज आएगा कितने पर, तीन और दो पांच संख्याओं पर, यानी कि माइनस वन। तो आपका जो एवरेज पहले था उससे एक डिक्रीज हो जाएगा। पहले अगर 45 था तो अब एक डिक्रीज हो गया, 44 हो गया नया एवरेज, डी ऑप्शन। ठीक है जी। चलिए लास्ट क्वेश्चन हम करेंगे अब। सवाल नंबर आपके सामने आएगा बच्चे यहां पर इक्यावन नंबर। कौन कौन कर सकता है इस सवाल को? सवाल है सीडीएस 2022 के एग्जाम्स का। एक आदमी 30 दिन के लिए इस काम करने पर सहमत होता है कि उसे हर दिन के काम के लिए 500 रुपए की दिहाड़ी चाहिए। हर दिन एब्सेंट होने पर वो 100 रुपए का जुर्माना भरेगा, मतलब 500 मिलना तो दूर, 100 रुपए और देना होगा। काम के अंत में उसे 11,400 रुपए मिलते हैं, तो कितने दिन उसने काम किया है? Alligation भी लगा सकते हैं, बेस्ट है शिफ्टिंग डेविएशन। भाई माना उसने 30 के 30 दिन काम किया, 30 के 30 दिन, हर दिन मिलते हैं 500 रुपए, तो 30 दिन में कितना मिलना चाहिए? 30 दिन में मिलना चाहिए 15,000 रुपए, 15,000 रुपए 30 दिन में मिलना चाहिए। लेकिन मिला तो केवल 11,400 रुपए ही है, तो कितने रुपए कम मिला है? तो आपका जवाब होगा सर 3600 रुपए कम मिला है। 3600 रुपए दोस्त उसको क्या मिला है? कम मिला है। ये 3600 रुपए कम क्यों मिला है? क्योंकि वो छुट्टी मार गया कई दिन। एक छुट्टी मारने से क्या नुकसान होता है? अगर आया होता तो 500 रुपए मिलते, छुट्टी मार दी तो 100 रुपए उल्टे देने पड़ गए। यानी कि एक छुट्टी मारने से जो 500 रुपए थे वो भी गवाए और 100 रुपए और दिए अपनी जेब से। एक छुट्टी मारने से अल्टीमेटली 600 रुपए का नुकसान हो रहा है उसे, 500 की बजाय 100 देना पड़ रहा है। तो 3600 का अगर नुकसान हुआ है उसको, तो उसने 3600 बटे 600 6 दिन छुट्टी मारी है। 30 दिन में से 6 दिन वो लापता रहा है, तो 24 दिन वो केवल काम करने आया है। बी ऑप्शन इस सवाल का आंसर है। बात समझे? <laughs> पूर्व भारतीय प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी कह रहे हैं मोदी जी के बाद सबसे ज्यादा कपड़े बदलने का रिकॉर्ड gagan sir के नाम, और कपड़े बिल्कुल ना बदलने का रिकॉर्ड मेरे नाम। <laughs> ऐसी बात नहीं है भाई, कपड़ा वही है, स्प्रे मार के कलर बदल दिया है बस। ठीक है, चलिए दोस्त, तो आज की क्लास को हम यहीं पे विराम देते हैं। ये mixture alligation का संपूर्ण प्रोग्राम था जो आज हमने पूरा किया, कुछ भी टाइप वगैरह हमने नहीं छोड़ा है। आज इतना ही छोड़ते हैं दोस्तों। इसकी पीडीएफ मैं Telegram Channel पे डलवा दूंगा। मुझे नहीं लगता कि इस चैप्टर में आपको सेल्फ प्रैक्टिस के लिए कुछ भी बाकी है, फिर भी अगर पाँच दस क्वेश्चन होंगे तो मैं उसकी पीडीएफ टेलीग्राम पे डलवा दूंगा। ठीक है भाई, चलिए दोस्तों, बाय।